हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे आप सब? स्वागत है आपका फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज हम स्टार्ट करेंगे time speed distance का लेक्चर नंबर नाइन। मैंने सेवन्थ लेक्चर से आपको relative speed पढ़ाना स्टार्ट किया था। सेवन्थ लेक्चर में मैंने आपको इसके बेसिक बताए और फिर कुछ क्वेश्चन करवाए, और एट्थ लेक्चर के अंदर फिर हमने relative speed के कुछ क्वेश्चन किए थे। आज जितने भी relative speed के ऊपर और टाइप के क्वेश्चन बचे हुए हैं वो सारे हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन से। देखो, क्वेश्चन कितना भी बड़ा हो, आप डायग्राम बनाओ छोटा सा, जो मैं आपको समझा रहा हूँ उस तरीके से करो, आपका क्वेश्चन बिल्कुल आसान बन जाएगा। यानी कि ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा कि जो आपको समझ ही ना आए कि इसकी ये लैंग्वेज क्या है, बहुत आसानी से आपको समझ आ जाएगी। इसके अंदर क्या कहता है, the speed of Vikram and Kundan are thirty and forty kilometre per hour respectively. दो लड़के हैं विक्रम और कुंदन, दोनों की आपको speed दे रखी है। Initially Kundan is at place A, आप डायग्राम बना लो, ये प्लेस ए है, एक प्लेस बी है। यहाँ पे क्या है, स्टार्टिंग में कुंदन है और बी पे कौन है, विक्रम है। दो लड़के हैं। यहाँ पे साथ साथ में इनकी speed लिख लो। देखो ये विक्रम और कुंदन की speed है थर्टी और फोर्टी, यानी कि विक्रम की speed कितनी है, थर्टी किलोमीटर पर आवर है, और कुंदन की speed कितनी है, फोर्टी। जब आप स्टार्ट करते हो Mathematics को पढ़ना, किसी भी टॉपिक को पढ़ना, तो आप क्या करो, हर चीज़ को लिख के चलो, उससे क्या आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक्स होने के चांस जीरो हो जाएंगे, ठीक है। आप लिखोगे नहीं, टाइम टाइम सेव करने के चक्कर में आपकी कैलकुलेशन क्या है, गलत होएगी बार बार से, और फिर आपको Mathematics सोल्व करने का मन ही नहीं करेगा। तो पूरी चीज़ें लिख लो, एग्जाम के अंदर मैं नहीं कहता कुछ भी लिखो ऐसा, लेकिन जब आप घर पर प्रैक्टिस कर रहे हो आप पूरी चीज़ों को लिखो। The distance between A B is six fifty, यानी कि ये तो दो शहर है, इन दोनों के बीच की distance आपको गिवन है क्वेश्चन में। Vikram started his journey three hours earlier than Kundan. Vikram देखो तीन घंटे पहले अपनी जर्नी स्टार्ट कर देता है कुंदन से, ठीक है, तीन घंटे पहले जर्नी स्टार्ट कर दी इसने। फिर कहता है then to meet each other, यानी कि दोनों आपस में मिलना चाहते हैं, लेकिन विक्रम को ज़्यादा जल्दी थी तो उसने क्या किया, कुंदन से भी तीन घंटे पहले चलना स्टार्ट कर दिया। If they meet each other at a place C somewhere between A and B, ये कहाँ पे मिलते हैं, एक जगह है सी जो ए और बी के कहीं बीच में है, मान लेता हूँ मैं यहाँ पे ये मिल रही है, ठीक है। फिर कहता है then find the distance between C and B, यानी कि आपको निकालना है कि बी से कितनी दूरी पर ये जाके आपस में मिलेंगे। तो अब आप मेरे को बस एक बात बता दो, बिल्कुल सिंपल बेसिक का कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाता हूँ। देखो ये तीन घंटे पहले चला है, मैं कहता हूँ मान लो ये चला सुबह नौ बजे, तो आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, विक्रम तीन घंटे पहले चला है, यानी कि ये चला हुआ कितने, छः बजे। सबसे पहले तो आपको ये बताना होता है कि जब ये बंदा चला था लेट वाला, तो तब तक विक्रम कितनी distance कवर कर चुका है। आप कहोगे जी विक्रम के पास तीन घंटे है, ठीक है, तीन घंटे में ये तीस की speed से कितना चल चुका होगा, नब्बे चल चुका होगा। ये कितना चल चुका, नब्बे किलोमीटर, यानी कि इन दोनों को कितना फा, फासला कवर करना था, छः सौ पचास का। लेकिन छः सौ पचास में से विक्रम कहेगा भाई नब्बे तो मैं चल चुका हूँ, अब सिर्फ हमारे बीच की distance कितनी बची है, पाँच सौ साठ किलोमीटर। यानी कि मैं अगर बात करूं कि यहाँ से लेके यहाँ तक जो ये distance है, जो मैं ये distance बना रहा हूँ, ये वाली distance कितनी है, 560 है, क्योंकि तीन घंटे विक्रम चल चुका है पहले ही। अब इनको दोनों को मिलके 560 किलोमीटर तय करना है। ये क्या आ गया आपकी distance. speed क्या होती है बताओ, relative speed होती है। 40 की speed से ये चलेगा, 30 की speed से ये चलेगा, तो 40 प्लस 30 दोनों मिलके हर एक घंटे में 70 किलोमीटर कवर कर लेंगे। तो टाइम कितना लगेगा बता दो मेरे को, 560 अपॉन में 70 यानी कि 8 घंटे। आप ये बताओ 8 घंटे और लगेंगे, कहाँ से 8 घंटे लगेंगे, स्टार्टिंग से नहीं। ये विक्रम ने कितने बजे चलना स्टार्ट किया था, सुबह 6 बजे, 6 बजे से लेकर 9 बजे तक चला, वो यहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। इसके बाद 8 घंटे और लगेंगे। आपसे क्वेश्चन में सिर्फ इतना पूछा गया है कि बताओ बी से कितनी दूर जाके ये सी पॉइंट पर मिलेंगे। आप बस मेरे को ये बता दो बी से किसने चलना स्टार्ट किया है, विक्रम ने। विक्रम टोटल कितने घंटे चला है, 3 घंटे तो पहले चला और 8 घंटे इसको बाद में चलना पड़ेगा, यानी कि टोटल कितने हो गए फिर, 11 घंटे हो गए, 11 घंटे हो गए। और विक्रम की speed कितनी है, 30, यानी कि विक्रम टोटल 330 किलोमीटर चलेगा और 330 किलोमीटर ही तो फिर क्या होएगी, बी से सी की distance होएगी। और यही इस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया। तो देखो कोई बिना फॉर्मूले का यूज किए सिर्फ एक लाइन बना के डायग्राम की मैंने कितनी आसानी से आपको ये क्वेश्चन समझा दिया, ठीक है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ दोनों में से जो पहले चला, कितने घंटे पहले चला, 3 घंटे, यानी कि विक्रम 30 की speed से 3 घंटे में 90 किलोमीटर की distance ट्रेवल कर चुका है। आप अब ये मान के चलो कि इन दोनों के बीच की दूरी 650 नहीं है बल्कि कितनी है, 560 है। अब ये 560 किलोमीटर की दूरी ये दोनों मिलके तय करेंगे, किस speed से, 70 की speed से, क्योंकि 40 ये जाएगा, 30 ये जाएगा, एक दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है। तो अब आप मेरे को बता दो 560 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में 70 जाएंगे तो कितने घंटे लगेंगे, 8 घंटे। विक्रम 3 घंटे पहले चल चुका, 8 घंटे अब चल चुका, यानी कि टोटल 11 घंटे चला है। और speed कितनी है उसकी, 30, यानी कि विक्रम अपनी जगह से टोटल 330 किलोमीटर चल चुका है। और यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, तो आंसर आपका आ गया। अब ये देखो क्वेश्चन में क्या है, अब ये टाइम वाले क्वेश्चन आएंगे कि किस टाइम पे आपस में ये मिलेंगे। Two stations A and B are 110 kilometre apart. आप बना लो डायग्राम, आप हर एक क्वेश्चन का डायग्राम बनाओगे ना, मैं कहता हूँ आपको सब क्वेश्चन टीएसडी के बहुत आसानी से समझ आ जाएंगे। ये आपने डायग्राम बना लिया। One train starts at, starts from A at seven A M, यानी कि एक ट्रेन है, मान लो ये ट्रेन नंबर 1 है, ये सुबह 7 बजे स्टार्ट हुई, सुबह 7 बजे, और किसकी तरफ जा रही है ये, टूवर्ड्स बी, यानी कि इधर जा रही है, एट 20 किलोमीटर पर आवर। इसकी speed कितनी है, 20 किलोमीटर पर आवर। सब कुछ लिख लो ताकि क्वेश्चन को दोबारा ना पढ़ना पड़े। दूसरी ट्रेन स्टार्ट होती है किससे, बी से, ये यहाँ से चलना स्टार्ट करती है सुबह 8 बजे 25 की speed से, यानी कि ये सुबह 8 बजे चलना स्टार्ट करती है 25 किलोमीटर पर आवर की speed से, और किसकी तरफ, तो बी से स्टार्ट होती है। At what time will they meet each other, यानी कि ये इधर से चलना स्टार्ट करेगी। आप सोचोगे इधर क्यों नहीं गई, क्योंकि ये कम speed से चलती है, ये ज़्यादा speed से चल रही है, तो ये अगर इधर भागेगी फिर तो ए इसको कभी पकड़ ही नहीं पाएगी पहली ट्रेन, ठीक है। तो इसका मतलब अंडरस्टूड है क्वेश्चन में कि ये कौन सी डायरेक्शन में जा रही है दोनों ट्रेन आपस में, अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि एक दूसरे से मिलेगी। तो बिल्कुल सेम देखो ये वही क्वेश्चन हो गया। मैंने आपको क्या बताया था, जो ट्रेन पहले चली है इसने सात बजे चलना स्टार्ट किया, इसने कितने बजे चलना स्टार्ट किया, आठ बजे। तो जब आठ बजेंगे तो ये ट्रेन यहीं थोड़ी खड़ी रहेगी, इसने तो सात बजे चलना स्टार्ट किया, एक घंटे के बाद ये बीस किलोमीटर आगे जा चुकी होगी, यानी कि ये बीस किलोमीटर आगे आ गई, और यहाँ पे आके कितने बज गए, आठ बज गए। अब ये ड्राइवर इसको फ़ोन करेगा कि भाई आठ बज गए, अब तू भी घर से निकल ले, यानी कि दोनों का टाइम क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो मेरे को अब ये बता दो बस, आठ बजे की कहानी अब हम स्टार्ट करते हैं। आठ बजे इन दोनों के बीच की distance कितनी है, एक सौ बीस, एक सौ दस में से बीस घटाओ, क्योंकि बीस तो ये ट्रेवल कर चुकी ना पहली ट्रेन, यानी कि नब्बे किलोमीटर की ये दूरी पे है। Relative speed कितनी होगी बता दो इनकी, बीस की speed से ये चलेगी, पच्चीस की speed से ये, तो बीस प्लस में पच्चीस पैंतालीस हो जाएगी। Speed आपकी कितनी होगी, पैंतालीस किलोमीटर पर आवर। टाइम कितना लगेगा, नब्बे अपॉन में पैंतालीस, यानी कि दो घंटे। मेरे कहने का मतलब ये है कि आठ बजे के बाद ये दोनों आपस में दो घंटे के बाद मिलेगी। आठ बजे के बाद दो घंटे यानी कि दस ए एम पे सुबह ये दोनों ट्रेनें क्या मिल जाएगी, आपस में मिल जाएगी। और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। डायग्राम बनाओ और क्वेश्चन खत्म। लेकिन डायग्राम आपको घर घर पे बनाना है। एग्जाम के अंदर तो मैं सीधा समझ लूँगा कि ये एक घंटे पहले चली है तो मतलब बीस किलोमीटर तो इसने तय कर लिया, रहेगी कितनी, नब्बे, नब्बे करेगी दोनों मिलके, बीस और पैंतालीस कितने हो गए, बीस और पच्चीस कितने हो गए, पैंतालीस, नब्बे को पैंतालीस से भाग करोगे दो, यानी कि आठ बजे के बाद दो घंटे और लगेंगे, तो ट्रेन कितने बजे मिलेगी, दस बजे। और ये इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है। ये देखो बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है, एज इट इज वही लैंग्वेज है, सब कुछ वही रहेगा। A train starts, a train from A leaves at seven A M at the speed of this to reach B, यानी कि एक ट्रेन ए स्टेशन से स्टार्ट हुई यहाँ से और बी पे पहुँचना है इसको। इसको मैं नाम दे देता हूँ ट्रेन फर्स्ट। इसने कितनी की speed से चलना स्टार्ट किया, सेवेंटी किलोमीटर पर आवर की। कब, सुबह सात बजे, यानी कि सुबह सात बजे चलना स्टार्ट कर दिया। फिर कहता है a train leaves B, a from a train from B, यानी कि एक ट्रेन यहाँ से चलना स्टार्ट हुई सिक्सटी की speed से एट एट ए एम। ये सिक्सटी की speed से, ये है आपकी train second sixty kilometre per hour की speed से ये चलना स्टार्ट होती है सुबह आठ बजे। If distance between A B is seven twenty, इसके बीच की distance कितनी है, सात सौ बीस किलोमीटर है। Find the time taken by them to meet each other. बिल्कुल सेम देखो वही क्वेश्चन है, इन दोनों को आपस में मिलना है तो कितना टाइम लगेगा। मैंने क्या बताया आपको, ये सात बजे चली और ये आठ बजे। पहले तो ये देखो, ये पहले जो ट्रेन चली थी वो आठ बजे तक कहाँ पहुँच जाएगी, यहाँ पहुँच जाएगी।
आठ बजे तक यहाँ पहुँचेगी, कितनी distance कवर कर लेगी? सत्तर, क्योंकि इसकी speed कितनी है? सत्तर, एक घंटे में ये सत्तर किलोमीटर आगे चलेगी। अब इस ट्रेन का ड्राइवर इस ट्रेन के ड्राइवर को फ़ोन करेगा कि भाई चलो अब मैं यहाँ पे पहुँच गया हूँ, अब आप भी अपने घर से निकल जाओ, ठीक है। इनके बीच की distance कितनी रहेगी बताओ? आठ बजे के बाद की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, आठ बजे के बाद की बात कर रहे हैं। इनके बीच की जो distance होगी वो आप कहोगे कितनी, पहले थी सात सौ बीस, लेकिन सात सौ बीस में से सत्तर तो इसने ट्रेवल कर लेना, कितनी रहेगी? छः सौ पचास किलोमीटर। Relative speed कितनी है बताओ, दोनों की ऐड होएगी, ये कितनी है सत्तर और ये कितनी है साठ, यानी कि एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर। speed भी होगी, distance भी होगी, टाइम क्या होगा? छः सौ पचास को एक सौ तीस से भाग करोगे कितने आएंगे? पाँच घंटे। यानी कहने का मतलब ये है कि ये आठ बजे के बाद पाँच घंटे के बाद मिलेंगे। आपसे क्वेश्चन में पूछा है find the time taken by them to meet each other. इस क्वेश्चन का जो लैंग्वेज है ना वो बिल्कुल अब्जर्ड है। टोटल कितना टाइम लेगी आपको ये बताएगा कि कितने, या तो ये पूछा जाएगा कि कितने बजे मिलेगी, ये पूछा जाएगा आपसे कि कितने बजे मिलेगी, आपसे टाइम पूछा जाएगा एग्जैक्ट। तो देखो आठ बजे के बाद, आठ तो यहीं बज गए, आठ बजे के बाद इनको पाँच घंटे और लगेंगे, तो मेरे को बताओ आठ और पाँच तेरह, यानी कि दोपहर का एक बज जाएगा। दोपहर के एक बजे ये आपस में क्या होगी, मिलेगी। तो ये पाँच घंटे जो आंसर दे रखा है ना, ये एक टाइपिंग मिस्टेक है, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि पाँच घंटे तो तब लगेंगे जब ये ट्रेन यहाँ पे पहुँच चुकी होगी, ठीक है, यानी कि दोनों ट्रेन जब सेम टाइम पे चलना स्टार्ट करेगी तब पाँच घंटे लगेंगे। अदरवाइज ना तो आप ये कह सकते कि पाँच घंटे लगेंगे, ना ये कह सकते छः घंटे लगेंगे। आप ये कह सकते हो कि दोनों ट्रेनें जो है ना वो कितने बजे मिलेगी, एक बजे मिलेगी, ठीक है। अब ये देखो, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको क्वेश्चन आसान है, बिल्कुल सेम वही है पीछे वाला, लेकिन मैं इस क्वेश्चन को दो तरीके से कराऊंगा और देखना जो सेकंड वाला मेथड होगा वो इस क्वेश्चन को कितना आसान बना देगा, और जो बिल्कुल एवरेज बच्चे होते हैं जो एक ही कॉन्सेप्ट के ऊपर जो है ना पड़े रहते हैं हमेशा, उसके लिए ये क्वेश्चन क्या थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाएगा। इसमें कहता है the distance between two station A and B is four fifty. दो स्टेशन बना लो ए और बी, इनके बीच की distance आपको दे रखी है फोर फिफ्टी किलोमीटर। पहले मैं आपको बेसिक मेथड से कराता हूँ, आपको नया कुछ भी नहीं सोचना। एक ट्रेन स्टार्ट होती है शाम को चार बजे इस speed से फ्रॉम ए टू बी, यानी कि यहाँ से चलना स्टार्ट हुआ ए से बी की तरफ जा रही है ये, कितने की speed से, सिक्सटी की speed से, और कितने बजे चल रही है ये, चार बजे, ठीक है, चार पी एम है। फिर कहता है another train starts from station B at three twenty P M towards A with the speed of this. Train second ने यहाँ से चलना स्टार्ट कर दिया एट्टी की speed से ए की तरफ, और कितने बजे, तीन बीस पी एम, यानी कि इसने चालीस मिनट पहले चलना स्टार्ट किया, ठीक है। At what time both the train meets, किस टाइम पे, देखो मैंने बताया था ना पिछले क्वेश्चन के अंदर कि ऐसे पूछा जाएगा कि एग्जैक्ट टाइम बताओ जितने बजे वो मिलेगी। अब आप मेरे को बताओ, मैंने हर बार आपसे एक ही बात कही है, जो ट्रेन पहले चली है, देखो ये ट्रेन पहले चली है, ये चार बजे चलना स्टार्ट हुई है, ठीक है, ये कितने मिनट पहले चली, चालीस मिनट पहले, ये कितने मिनट पहले चली आपकी, चालीस मिनट। तो पहले तो इसको यहाँ पहुँचाओ चार बजे। अब आप बताओ चार बजे ये पहुँचेगी तो कितनी distance ट्रेवल कर चुकी होगी, एक घंटे में ये कितना चलती है, एक घंटे का मतलब होता है साठ मिनट, साठ मिनट में ये ट्रेन चलती है कितनी, अस्सी किलोमीटर।
एक घंटे ये कितने मिनट पहले चली, 40 मिनट। तो बताओ 40 मिनट में कितना चलेगी ये, 80 को 60 से भाग करोगे और 40 से क्या करोगे, गुणा करोगे, यानी कि 3, और ये कितना आ गया आपका 40, और ये आपका कितना आएगा, मैंने जीरो जीरो काट दी 3, और मैं 2 पे काट रहा हूँ इसको 40, ये कितना आ गया आपका 160 अपॉन में 3। 160 अपॉन 3 क्यों आएगा, आ, मैं कहाँ मिस्टेक कर रहा हूँ, अपॉन 60 इंटू में कितना आएगा 40, 2 और ये 3, 160 अपॉन 3, ठीक है, 160 अपॉन 3 ही आएगा, सॉरी। तो आपका 160 अपॉन 3 किलोमीटर की ये distance क्या है, ट्रेवल कर चुकी होगी कब, जब ये यहाँ पे पहुंचेगी 4 बजे। 160 अपॉन 3 की distance ये कवर कर चुकी है। पिछला क्वेश्चन आसान क्यों हो गया, क्योंकि उसमें फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं आई थी, लेकिन कंसेप्ट वही है। अब ये ड्राइवर इसको फ़ोन करेगा कि भाई 4 बज गए, चलो अब आप भी अपने घर से निकल जाओ। तो हम अब 4 बजे बाद की बात कर रहे हैं। अब हम किसकी बात करेंगे, 4 बजे बाद की, क्योंकि 4 बजे अब इन दोनों ने चलना स्टार्ट कर दिया। आप बताओ distance कितनी रहेगी, पहले 450 थी, लेकिन 450 में से 160 अपॉन 3 तो ये चल चुका, अब तो यही distance है। इसको सोल्व कर लो, ये कितना होएगा 1350 माइनस में 160 अपॉन में 3, 150 घटाओगे 1200, 1190 अपॉन में 3, यानी कि इन दोनों के बीच की इतनी distance है। speed कितनी है बता दो, दोनों की जोड़ोगे, ये 60 है और ये कितनी है 80, यानी कि 140 किलोमीटर होगी। टाइम कितना लेंगे ये, distance अपॉन speed. क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, क्वेश्चन बिल्कुल सेम वही है, ठीक है। इसको काट दो आप, इसको आप काटोगे तो कितने पे कटेगा ये, 0 से 0, 7 पे काट दो, 7 टू जा और 7 वन जा, 7 सेवन जा, और कितना आ गया आपका 17 बाई सिक्स आवर्स आ गया, ठीक है। ये 17 बाई सिक्स आवर्स, यानी कि 4 बजे के बाद ये 17/6 घंटे में आपस में मिलेंगे। मैं कहता हूँ 17 बाई सिक्स का मतलब होता है two and five by six hours हो गया, two and five by six hours हो गया। Two and five by six का मतलब क्या है, देखो 2 घंटे और ये फाइव बाई सिक्स हो गया, ठीक है। फाइव बाई सिक्स का मतलब होता है कितने मिनट हो जाएंगे आपके ये, पचास मिनट हो जाएंगे ना, यानी कि 2 घंटे और 50 मिनट, क्योंकि फाइव बाई सिक्स आवर में कितने मिनट होते हैं आपके, 85 मिनट होते हैं ना, 50 मिनट्स। यानी मैं कह रहा हूँ 4 बजे के बाद ये दोनों ट्रेनें आपस में 2 घंटे 50 मिनट बाद मिलेगी, तो टाइम कितना हो गया बताओ, छः बज के पचास मिनट हो गए क्या, सिक्स फिफ्टी पी एम। और यही इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है, ठीक है, सिक्स फिफ्टी पी एम। तो मैंने बिल्कुल बेसिक मेथड से निकाला, बस इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन थोड़ी ज़्यादा आपको क्यों लग रही है, क्योंकि ये 160/3 वैल्यू फ्रैक्शन में आ गई। अगर ये फ्रैक्शन में नहीं आती, मान लो 50 आ जाती, 60 आ जाती, फिर आपको ये क्वेश्चन आसान लगता, ठीक है। लेकिन मैं अब इसको नेक्स्ट पेज के ऊपर बिल्कुल आसान तरीके से कराऊंगा, मतलब कि फ्रैक्शनल वैल्यू से अगर आपको बचना है तो आप क्या करोगे। देखो इससे आंसर तो मैंने निकाल ही दिया, अब देखो इसका सेकेंड मेथड, क्योंकि मैं आपको वो चीज़ें भी समझाऊंगा कि आप क्वेश्चन को अगर सेकंड मेथड आपने पहले नहीं पढ़ा तो पेपर के अंदर बेसिक से भी कर पाओ, ठीक है। लेकिन अगर आपने ये लेक्चर देखा, आपने मेथड पढ़ लिया, तो आपको दिमाग में ये आएगा कि इस क्वेश्चन को एक अलग तरीके से भी हम कैसे सोच सकते हैं। वही क्वेश्चन, वही डायग्राम बनाओ, ए और बी इन दोनों के बीच की distance कितनी है, 450 किलोमीटर है। यहाँ से ट्रेन चली थी कितने, तीन बीस पर, तीन बीस पर चली थी, और कितने किलोमीटर से, 80 की speed से चली थी ये, और यहाँ से ट्रेन चली थी चार बजे, ये किसकी speed से चली, साठ की speed से। आपको बताना है कि कितने बजे ये आपस में मिलेगी। मैं ये कहता हूँ ये जो ट्रेन थी ना तीन बीस पर, इस क्वेश्चन को सोल्व करने के दो तरीके होते हैं। या तो आप ये सोच लो कि ये ट्रेन चार बजे तक कहाँ पहुँच जाएगी, यहाँ पे पहुँच जाएगी और बाकी distance दोनों मिलके कवर कर लेगी। या आप ये सोच लो तीन बीस सुबह या शाम को ये ड्राइवर उठा और इसको फ़ोन कर दिया कि भाई तुम्हारा प्लान जो चार बजे का था ना, तुम ऐसा करो इसको चेंज कर लो और अभी तुरंत घर से निकल जाओ। और इस ड्राइवर ने इसकी बात मान ली और ये भी तीन बीस पर ही घर से निकल गया। ये कितने बजे निकल गया, तीन बीस पर। पहले चलने वाला था ये चार बजे, लेकिन अब ये चल रहा है कितने, तीन बीस पर, तो यानी कि चालीस मिनट पहले चल रहा है। एक घंटे में अगर ये साठ किलोमीटर जा रहा है तो चालीस मिनट में ये कितना चलेगा, चालीस किलोमीटर चलेगा। बिल्कुल आसान हो गया क्वेश्चन। अब मैं कह रहा हूँ, अब मैं यहाँ से लेके यहाँ तक की distance निकाल लेता हूँ। आप मेरे को बताओ, चार सौ पचास तो पहले थी, चालीस एक्स्ट्रा इसने चल लिया। जो ये नहीं चलना चाहता था फिर भी इसकी बात मानने के कारण इसने ये चालीस चल लिया। मतलब अब distance कितनी मानोगे आप, चार सौ पचास तो पहले थी, चालीस इसने एक्स्ट्रा चल ली, तो कितनी होगी, चार सौ नब्बे। और अब क्वेश्चन हो गया ख़त्म। ख़त्म क्यों हो गया, आपको speed भी दे रखी है। speed कितनी है बताओ, सिक्सटी प्लस में एट्टी, वन फोर्टी किलोमीटर पर आवर, क्योंकि relative speed की बात करता हूँ मैं तो। तो टाइम कितना लगेगा, टाइम होता है distance डिवाइड बाय speed. ये देखो ये कितना आ गया आपका, सेवन पे काट दो, सेवन सेवन जा सेवन बाय टू, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव आवर्स। कहने का मतलब ये है कि ये ट्रेन थ्री पॉइंट फाइव का मतलब आप यही मान लो कि तीन घंटे और तीस मिनट, यही होता है। अब तीन घंटे तीस मिनट के बाद ये ट्रेन मिलेगी। अच्छा दोनों का स्टार्टिंग टाइम क्या है अब, सेम, और किस टाइम पे चली है दोनों, तीन बीस पे। तो बताओ आपका टाइम क्या हो जाएगा, मीटिंग टाइम तीन बीस पे चली थी और कितने घंटे बाद मिलेगी ये, तीन तीस घंटे बाद, यानी कि छः बज के पचास मिनट होगी क्या। अब देख लो कोई भी फ्रैक्शनल वैल्यू बिना किए यूज मैंने इस क्वेश्चन को सोल्व कर दिया। मतलब कि मैंने एक अलग ढंग से इस क्वेश्चन को सोच लिया कि इस ड्राइवर ने भी अगर तीन बीस पे चलना स्टार्ट किया होता तो ये चालीस किलोमीटर एक्स्ट्रा चलता। कहने का मतलब पहले मीटिंग के लिए इनको सिर्फ साढ़े चार सौ किलोमीटर चलना पड़ता था, अब इनको चालीस किलोमीटर एक्स्ट्रा चलना पड़ेगा, यानी कि चार सौ नब्बे चलना पड़ेगा। और कितने बजे इन्होंने अपनी जर्नी स्टार्ट कर दी, तीन बीस पर। तो बस क्वेश्चन खत्म हो गया और आप इस तरीके से इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो देखो Mathematics एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जिसमें आप अगर अलग तरीके से क्वेश्चन के बारे में सोचना स्टार्ट करोगे ना तो क्वेश्चन हो सकता है पहले की अपेक्षा थोड़ा आपका ईजी बन जाए, ठीक है। और वो सोचना कैसे है वो सब कुछ आपको मैं बताऊंगा, उसकी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जस्ट आप लेक्चर्स को फॉलो करे जाओ। ये भी ऐसा ही क्वेश्चन है, बिल्कुल सेम। देखो इस क्वेश्चन को पढ़ो, distance between two station is 450 kilometre. एक ट्रेन ए से स्टार्ट होती है बी की तरफ पंद्रह की speed से, दूसरी बी से स्टार्ट होती है ए की तरफ twenty minutes before the first train. वही बात आ गया, बीस मिनट इससे पहले चलती है। With the speed of twenty, find the find at what distance from A will they meet each other. वो ए से कितनी दूरी पर एक दूसरे से दोनों मिलेगी। तो देखो मैं बना देता हूँ, ये ये ट्रेन है ए, और ये स्टेशन है बी मान लो, ठीक है। एक ट्रेन यहाँ से चली, कितने बजे चली हमें ये नहीं पता, और कितने की speed से चली है, पंद्रह किलोमीटर पर आवर की speed से। यहाँ से जो ट्रेन चल रही है वो कितनी चल रही है, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की speed से। ये ट्रेन जो है ना बीस मिनट पहले चली है, कौन से वाली, ये वाली। मैं मान लेता हूँ वही क्वेश्चन मान लेता हूँ मैं, ये शाम को चार बजे चल रही है, मैं टाइम अपनी मर्जी से इसलिए लिख रहा हूँ ताकि मेरे को कन्फ्यूजन ना हो। ये बीस मिनट पहले यानी कि तीन बज के चालीस मिनट पर चल रही है, तीन बज के चालीस मिनट पे। देखो ये वही क्वेश्चन आ गया, ये बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन आ गया। मैं फ्रैक्शन से बचना चाहता हूँ, मैं क्या करता हूँ, इस ड्राइवर को फ़ोन कर दूंगा कि भाई तुम भी उठ जाओ और अभी चलना स्टार्ट कर दो तुम, ठीक है, तुम्हारा प्लान चेंज कर दो। इसने इसकी बात मान के कितने speed से चलना स्टार्ट कर दिया बताओ, तीन चालीस पे चलना स्टार्ट कर दिया, तीन चालीस ए एम है मान लो ये, ठीक है, ये तो मतलब ये बीस मिनट एक्स्ट्रा चल रहा है। आप मेरे को बता दो, अगर साठ मिनट में ये पंद्रह किलोमीटर चलता है तो बीस मिनट में यानी कि वन थर्ड यानी कि पाँच किलोमीटर चलेगा। अब मैं कहता हूँ ये पाँच किलोमीटर इनको एक्स्ट्रा distance ट्रेवल करनी पड़ेगी मीट करने के लिए, ठीक है। तो बता दो आप कितने घंटों बाद ये मिलेंगे, मीटिंग टाइम, मीटिंग टाइम कितने घंटों बाद मिलेंगे, ये distance कितनी होगी, देखो चार सौ पचास तो पहले थी, पाँच और होगी, चार सौ पचपन होगी, और speed क्या होती है दोनों की ऐड हो जाएगी, ये कितनी होगी आपकी पैंतीस होगी, पैंतीस को काटोगे पैंतीस से कम पैंतीस और पैंतीस दिया एक सौ पाँच, यानी कि ये तेरह घंटों के बाद आपस में मिलेंगे, तेरह घंटों बाद आपस में मिलेंगे। अब आपसे सिर्फ क्वेश्चन में ये कहा गया है क्या कि ए से कितनी दूरी पर जाकर ये मिलेंगे। अब बताओ ए तो यहाँ है पॉइंट, ए से कौन चल रहा है, ये ये वाला बंदा चल रहा है, किस speed से, पंद्रह की speed से। तो पंद्रह की speed से इसने तेरह घंटे ट्रैवलिंग करी, मतलब पंद्रह गुना में तेरह कितना हो गया, एक सौ पचानवे किलोमीटर चला। लेकिन एक सौ पचानवे इस क्वेश्चन का आंसर नहीं है। आप कहोगे क्यों नहीं आंसर, मैं कह रहा हूँ आपसे तो ए से distance पूछी गई है, ए से ये कितनी दूरी पर जाकर मिलेंगे ये पूछा है आपने। ये टोटल एक सौ पचानवे चला है, लेकिन वास्तव में इसने चलना तो कहाँ से स्टार्ट किया था, यहाँ से ना, तो ये टोटल एक सौ पचानवे है जिसमें से पाँच ये है, तो ये कितना बच गया बताओ, एक सौ नब्बे बच गया ना। इस क्वेश्चन का आंसर कितना है, एक सौ नब्बे। तो मैंने कितनी आसानी से वही पीछे वाला कॉन्सेप्ट यूज करके कि इसको यहाँ पहुँचाने की बजाय चार बजे आप इसको भी तीन चालीस पे चला दो, उससे क्या होगी आपकी फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं आएगी, ठीक है। तो यानी कि ये तेरह घंटे चला, तेरह घंटे में पंद्रह की speed से इसने एक सौ पचानवे ट्रेवल कर ली, लेकिन एक सौ पचानवे तो यहाँ से स्टार्ट किया है ना, आपको तो ए से बताना है कि ए से कितनी दूर जाके ये मिलेंगे। तो ये distance अगर पाँच है, टोटल एक सौ पचानवे है, तो ये कितनी बच गई आपकी एक सौ नब्बे, और ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो उसी तरीके से सेम मेथड से मैंने आपको सोच के और इस क्वेश्चन को सोल्व करवा दिया, ठीक है। अब देखो अगर मैं इसी क्वेश्चन को दूसरे मेथड से सोल्व कराता ना बिना इसको इमेजिनेशन किए, तो भी मैं सिखा देता हूँ आपको, ताकि दो एक जैसे क्वेश्चन आपको समझ आ जाए।
ए और बी दो ट्रेन है, इसकी speed है 15 किलोमीटर पर आवर और इसकी speed है 20 किलोमीटर पर आवर। ये मान लो शाम को 4 बजे चलना स्टार्ट हुई और ये 3:40 पर चलना स्टार्ट हुई, 3:40 पी एम पर, ठीक है। ये है, मैं कहता हूँ इसको भी 4 बजे यहाँ पहुँचा दो आप, और ये टोटल distance कितनी थी आपकी, 450 थी, 450 किलोमीटर। अब आप मेरे को बताओ, अगर ये 60 मिनट में, ये वाली ट्रेन 60 मिनट में 20 किलोमीटर चलती है तो कितने मिनट है इसके पास, 20 मिनट है ना, क्योंकि 4 बजे पहुंचना है तो 20 मिनट बचे हैं, 20 मिनट पहले चली है, तो 20 मिनट में कौन सा हिस्सा, थर्ड, वन थर्ड, यानी कि ट्वेंटी बाई थ्री ये कवर कर लेगी। ये कितना हो गया, ट्वेंटी बाई थ्री किलोमीटर। अब मैं बात कर रहा हूँ 4 बजे बाद की, 4 बजे बाद की इनके बीच की जो distance है वो कितनी रहेगी बताओ। 450 टोटल थी, इसमें से बीस बाई तीन ये चल चुका है, यानी कि 1350, 1350 में से 20 घटाओ, 1330 डिवाइड बाय 3, इनके बीच इतनी distance है। टाइम कितना होएगा बताओ, distance अपॉन में speed, speed कितनी है 15 और 20 कितनी होगी 35। इसको 35 पे आप काट दो, 5 पे काट दो इसको, पाँच सते पैंतीस और पाँच दूनी दस और बच के तीन, पाँच छः के तीस, पाँच छः के तीस, सात पे कट रहा है ये, सात पे कट जाएगा, सात पे कटेगा ये 3 बार और 8 बार, यानी कि अड़तीस बाई तीन, और ये क्या हो जाएगा आपका आवर्स। अड़तीस बाई तीन आवर्स के बाद ये क्या है आपस में मिलेंगे, लेकिन आपसे ये नहीं पूछा कितने बजे मिलेंगे, आपसे पूछा है ए से कितनी दूर जाके ये मिलेंगे। तो आप मेरे को बताओ 4 बजे के बाद ए ने तो कितना, 4 बजे बाद चलना स्टार्ट किया था ना, ए ने 4 बजे चलना स्टार्ट किया है और ये अड़तीस बाई तीन आवर के बाद मिल रहे हैं, इसका मतलब ए टोटल कितने टाइम तक चला है, अड़तीस बाई तीन आवर तक, किस speed से, 15 की speed से, तो ये 5 पे काट दो, अड़तीस पंजे एक सौ नब्बे होता है, मतलब ए टोटल कितना दूर चला 190 किलोमीटर, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। तो आप सीधा भी निकाल सकते हो, लेकिन मैं कहता हूँ फ्रैक्शनल वैल्यू से अगर आपको बचना है तो ये मेथड सबसे बेस्ट होता है, ठीक है। दो लाइनें लिखोगे और क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। ये देखो बिल्कुल सेम एज इट इज वही क्वेश्चन है, डाटा का चेंज किया है मैंने, आपको प्रैक्टिस के लिए दे दिया। Distance बिटवीन टू स्टेशन कितनी है, 900 किलोमीटर है। अब की बार देखो सारी चीज़ें इसमें क्या होगी, डबल होगी। पिछला क्वेश्चन पढ़ लो, दोनों के बीच की distance कितनी थी, 450, एक की speed 15 थी, एक की speed कितनी थी 20। यहाँ पे देख लो सब कुछ डबल हो गया। Distance कितनी होगी अब की बार, 900 होगी। 15 वाली ट्रेन की speed कितनी होगी 30, और इसकी की speed कितनी होगी 40। वही ये 20 मिनट क्या छूटती है, पहले छूटती है। तो आपसे पूछा कि ए से कितनी दूर पर जाके ये ट्रेन मिलेगी। पिछले क्वेश्चन का आंसर 190 था, तो इसका आंसर कितना आएगा आपका 380। आप ट्राई कर लेना, बिल्कुल दोनों same as it is question है। मैंने आपको प्रैक्टिस के लिए ये क्वेश्चन आपके लिए डाल दिया है। अब देखो, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जब distance आपको गिवन नहीं होती, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और हर एग्जाम के अंदर लगभग इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी कि अभी आपने कौन कौन से क्वेश्चन किए कि मान लो दो शहरों के बीच की distance, देखो ये क्वेश्चन पढ़ता हूँ मैं दोबारा। दो शहरों के बीच की distance कितनी है, 900 किलोमीटर है। एक ट्रेन ए से चलती है, दूसरी ट्रेन बी से चलती है, ये इतने बजे चलती है इस speed से, ये इतने बजे चलती है इस speed से, और आपसे ये पूछा जाता है कि दोनों ट्रेन आपस में कितने बजे मिलेगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे तो आपको distance गिवन थी। मैं कहता हूँ अगर ये distance ना भी गिवन होगी ना तब भी क्या है, मैं इस क्वेश्चन को सोल्व कर दूंगा। और अब हम ऐसे ही कुछ क्वेश्चन लगातार सोल्व करेंगे। देखो एक एग्जाम्पल लेके मैं आपको बताता हूँ और सारा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। इसमें क्या कहता है, a train starts from Delhi at eight A M, reached Agra at ten A M. अभी इस क्वेश्चन में आपको ये गिवन होगा कि दिल्ली से चल के आगरा वो कितने बजे पहुंची, ठीक है। आप डायग्राम बना लो, ये दिल्ली और ये आगरा। एक ट्रेन स्टार्ट हुई दिल्ली से लेके और वो किधर चली, आगरा की तरफ। दिल्ली से लेके आगरा ट्रेन पहुंच गई। अब आप बता दो कितने बजे चली थी और कितने बजे पहुंची। आठ बजे चली थी ये सुबह आठ बजे, आठ ए एम, और पहुंची कितनी, दस ए एम। कहने का मतलब इस ट्रेन ने दिल्ली से आगरा ट्रेवलिंग करने के लिए कितना टाइम लिया, दो घंटे। आप ये लिख लिया करो, ठीक है, लिख लिया आपने। Another train starts from Agra, दूसरी ट्रेन आगरा से स्टार्ट हुई सुबह आठ बजे और दिल्ली पहुंच गई कितनी, ग्यारह बजे। तो देखो दूसरी ट्रेन का डायग्राम, ये आगरा से स्टार्ट होगी यहाँ पे आएगी, ये आठ बजे स्टार्ट हुई थी आठ ए एम और यहाँ पे पहुंची कितने, ग्यारह बजे। तो मेरे को बताओ ये ट्रेन कितना टाइम ले रही है, तीन घंटे का टाइम ले रही है। तो सिंपल सी बात है, दोनों ये भी आठ बजे स्टार्ट हुई और ये भी आठ बजे स्टार्ट हुई, एक दिल्ली से आगरा जा रही है और एक आगरा से दिल्ली जा रही है, यानी कि दोनों का आपस में कहीं ना कहीं दिल्ली और आगरा के बीच में मिलन तो जरूर होगा, दोनों एक दूसरे की क्रॉस तो करेगी। कितने बजे क्रॉस करेगी, फाइंड द मीटिंग टाइम। यहाँ पे मिलने का मतलब क्या होता है कि दोनों ट्रेनों का एक्सीडेंट किस टाइम पे होगा, या दोनों ट्रेन के ड्राइवर हाथ किस टाइम मिलाएंगे, या एक दूसरे को क्रॉस कब करेगी, सब चीज़ों का एक ही मतलब है, ठीक है। मीटिंग करवानी है अपनी। अब आपको यहाँ पे distance नहीं गिवन है, मैं कहता हूँ इन दोनों के बीच की distance को आप चाहे एक किलोमीटर मान लो, चाहे दो किलोमीटर मान लो, चाहे तीस किलोमीटर मान लो, उससे हमारे क्वेश्चन पे कोई फर्क नहीं पड़ना। समझ आ रही है मेरी बात? कुछ भी मान लो, लेकिन मैं कहता हूँ जब कुछ भी मानने ही लग गए तो ये दो घंटे लेती है, ये तीन घंटे लेती है, दो और तीन का एलसीएम कितना होता है, छः होता है। अब आप क्या मान लो, इस दिल्ली और आगरा के बीच की distance को आप कितना मान लो, छः किलोमीटर मान लो, ठीक है। मैं कहता हूँ कुछ भी मान लो, जब कुछ भी मानना है तो मैं कहता हूँ अगर क्वेश्चन में फ्रैक्शन से बचना है तो इन दोनों का क्या मान लो, एलसीएम मान लो, ठीक है। समझ रहे हो आप? अब आप बस क्वेश्चन हो गया खत्म, ये मानने वाली बात ही थी इसमें। अब आप मेरे को बताओ, जो ये ट्रेन यहाँ से चली थी दिल्ली वाली, मैं इसको ए नाम देता हूँ, ठीक है, इस ट्रेन को मैंने बी नाम दिया, speed ऑफ ए कितनी होएगी आप मेरे को बताओ। distance कितनी है, छः किलोमीटर, और इसने इस छः किलोमीटर को जाने में दो घंटे लगा दिए, छः किलोमीटर को जाने में दो घंटे, तो यानी कि इस ट्रेन की speed कितनी है आपकी, तीन किलोमीटर पर आवर।
बी की मैं बात करूं 6 किलोमीटर को जाने में इसने 3 घंटे लगा दिए, इसकी speed कितनी है 2 किलोमीटर पर आवर। आप दोनों की क्या निकाल सकते हो, बहुत आसानी से speed निकाल सकते हो, ठीक है। अब आप मेरे को बताओ, ये relative speed का तो क्वेश्चन बन गया, इन दोनों को कितनी distance कवर करनी है, 6 किलोमीटर। कितने किलोमीटर कवर करनी है, 6। कितनी speed से ये इधर चलेगी, ये इधर चलेगी, मतलब दोनों की relative speed क्या हो जाएगी, ऐड, यानी कि 3 प्लस में 2, six by five, six by five hours के अंदर ये दोनों ट्रेनें आपस में मिल जाएगी। सिक्स बाई फाइव आवर के बाद मिलेगी। अच्छा, सिक्स बाई फाइव का मतलब आप सब जानते हो कितने मिनट होती है, 72 मिनट होती है। भाई 60 से गुणा करो, 72 मिनट का मतलब क्या होता है, 1 घंटा और 12 मिनट, यानी कि 8 बजे के बाद 1 घंटे 12 मिनट के बाद ये दोनों ट्रेनें मिल जाएगी। आप बता दो 8 बजे के बाद 1 घंटा 12 मिनट कितने बज जाएंगे, नौ बज के बारह मिनट हो जाएंगे सुबह के। तो कितनी आसानी से देखो हमने इस क्वेश्चन को सोल्व कर दिया कि distance आपको ना भी गिवन हो तब भी मैं इन दोनों के बीच की distance को कुछ भी मान के और अपना क्वेश्चन आसानी से सोल्व कर सकता हूँ, ठीक है। distance जो आप मानोगे उसके अकॉर्डिंग आप क्या निकाल लेना, speed निकाल लेना, फिर relative speed का फॉर्मूला लगा देना कि दोनों को मिलके 6 किलोमीटर ट्रेवल करना है, किस speed से, 3 प्लस 2 यानी कि 5 की speed से। कितना टाइम लगेगा, 72 मिनट। 8 बजे दोनों ने चलना स्टार्ट किया था, 72 मिनट लगेगी मिलने में, तो यानी कि नौ बज के बारह मिनट पे ये दोनों ट्रेन आपस में मिल जाएगी, ठीक है। तो ये तो पहला क्वेश्चन था। अब और हम लगातार ऐसे ऐसे क्वेश्चन करेंगे, आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा। ये देखो एज इट इज वही क्वेश्चन है ये भी। A person starts to walk from A at 7 A M and reaches B at 10 A M. पिछले क्वेश्चन में ट्रेन थी, यहाँ पे ट्रेन नहीं है, क्या है, पर्सन है, तो कोई बात नहीं, कंसेप्ट तो वही है। एक पर्सन ने यहाँ से चलना स्टार्ट किया और यहाँ पहुँच गया, कितने बजे, सुबह 7 बजे, और यहाँ कितने बजे पहुँचा, 10 बजे, यानी कि ये पर्सन यहाँ से यहाँ पहुँचने में कितने घंटे लगता है, 3 घंटे। ये लिख लिया करो आप, ठीक है, ताकि बार बार क्वेश्चन को आपको ना पढ़ना पड़े। ये लिख लिया आपने। दूसरा पर्सन बी से स्टार्ट होता है और 7 बजे, सुबह 7 बजे ही, और ए पे पहुंच जाता है कितने, 1 बजे, यानी कि ये पर्सन यहाँ से स्टार्ट होके ए पे पहुंचेगा, सुबह 7 बजे इसने स्टार्टिंग की थी, 7 बजे, और ये 1 बजे पहुंच रहा है। तो बताओ 7 और 1 का जो गैप होता है वो कितना होता है, 6 घंटे होता है, ये 6 घंटे लेता है। Find the time at which they will meet, कितने बजे एक दूसरे से आपस में मिलेंगे। तो मैंने क्या कहा, आप distance मान लो, 3 और 6 का जो एलसीएम होता है वो कितना होता है बताओ, एलसीएम ऑफ 3 और 6, ये 6 होता है। तो मैंने मान लिया distance कितनी है, 6 किलोमीटर है, ये मैंने distance मान ली। अब मैं बार बार लिखूंगा नहीं, आप मेरे को बता दो इस ए ट्रेन की जो speed है, या बंदा है ये मान लो ए, 3 घंटे में 6 किलोमीटर ट्रेवल करता है, तो इसकी speed कितनी होगी बताओ, 2 किलोमीटर पर आवर होगी। ऐसे ही ये 6 किलोमीटर को 6 घंटे में ट्रेवल करता है, तो इसकी speed आपकी कितनी होगी बताओ, 1 किलोमीटर पर आवर होगी। मैंने आपको दोनों के दोनों speed निकाल के दिखा दी। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, distance अपॉन में speed. distance कितनी है, 6, speed कौन सी मानते हैं, relative speed. ये 2 चलेगा, ये 1 चलेगा, तो 2 प्लस में 1 3, 6 को 3 से भाग करोगे 2 घंटे, यानी कि 2 घंटे बाद ये दोनों पर्सन आपस में मिल जाएंगे। और कितने बजे चलना स्टार्ट किया था, 7 बजे। 7 बजे के 2 घंटे बाद कितने बज जाएंगे, सुबह के 9 बज जाएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर भी कितना आएगा, 9 बजे ही आपस में मिल लेंगे। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन मैंने आपको समझा दिया।
कि जब distance ना भी गिवन हो तब भी हम relative speed का कॉन्सेप्ट यूज करके इन क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। अब देखो इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर मैं काफ़ी क्वेश्चन आपको करवाऊंगा। अभी तो दोनों क्या है सेम टाइम पे चले हैं, लेकिन अब मैं कर दिया क्या, एक सात बजे चलता है और एक आठ बजे चलता है। और आप देखोगे इस क्वेश्चन को भी हम वैसे ही सोल्व करेंगे। एक पर्सन है जिसने ए से चलना स्टार्ट किया सुबह सात बजे और वो बी पे पहुंच जाता है सुबह दस बजे। क्वेश्चन वही है, देखो ये ए है ये बी है, इसने क्या किया सात बजे चलना स्टार्ट किया सुबह और ये दस बजे यहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। तो यानी कि इसने यहाँ से लेके यहाँ तक ट्रैवलिंग की तीन घंटे में, ये distance इसने ट्रेवल करी तीन घंटे में। Similarly a person from B starts to walk at eight A M and reaches A at eleven A M. ये ध्यान से पढ़ना, अब की बार इसने आठ बजे चलना स्टार्ट किया है तो हम क्या करेंगे, डायग्राम बनाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक जो पर्सन चल रहा है वो आठ बजे चलना स्टार्ट किया था इसने और यहाँ कितने बजे पहुँच गया, वो ग्यारह बजे पहुँच गया। अब आप बताओ इसको भी कितना टाइम लग रहा है, तीन घंटे लग रहे हैं। ये कितने लग गए इसको, तीन घंटे लग गए। Find the time at which they meet each other, दोनों आपस में कितने बजे मिलेंगे आपको ये निकालना है। तो मैं निकाल लूंगा, पहले तो मैं इस distance को मानूंगा, ठीक है। distance क्या मानते हो बताओ, एलसीएम मानते हैं इस तीन का और इस तीन का एलसीएम कितना होता है बताओ, तीन ही होता है। मैंने मान ली कि ये distance कितनी है, तीन किलोमीटर है, ठीक है। मैं तीन किलोमीटर distance मान लेता हूँ। अब आप मेरे को बता दो, ये ए जो है ना, मैं इसको पर्सन ही मान लेता हूँ, ठीक है, कि ये बंदा ही ए है, इसकी speed कितनी होएगी, तीन किलोमीटर को ये तीन घंटे में ट्रेवल करता है तो speed कितनी होगी इसकी, एक किलोमीटर पर आवर होगी क्या। अच्छा, ये भी तीन किलोमीटर को तीन घंटे में ट्रेवल करता है तो इसकी speed भी कितनी होगी, एक किलोमीटर पर आवर होगी। लेकिन इस क्वेश्चन में बस एक चेंज है, हल्का सा। क्या चेंज है कि ये दोनों सेम टाइम पे नहीं चले, ये सात बजे चलना स्टार्ट हुआ था और ये आठ बजे चलना स्टार्ट हुआ था। तो अब आप ऐसे मत कर देना कि तीन किलोमीटर की distance को ट्रेवल करना है एक प्लस एक दो की speed से, नहीं, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों का टाइम चलने का क्या बनाना पड़ेगा आपको, सेम बनाना पड़ेगा। तो मैं कहता हूँ आप पहले ये देख लो कि ये बंदा, ये बंदा एक घंटे में, क्योंकि देखो ये सात बजे चला है और ये आठ बजे चला है, ये पहले चलना स्टार्ट हुआ है, ये आठ बजे तक, ये आठ बजे तक कहाँ पहुंच चुका होगा, एक घंटे में एक किलोमीटर की speed का मतलब क्या है, एक किलोमीटर दूर जा चुका होगा। तो ये distance कितनी रह गई अब इनकी, सिर्फ दो किलोमीटर। कहने का मतलब अब मैं क्वेश्चन को सोल्व करूंगा किसके बाद, आठ बजे के बाद। आठ बजे के बाद इन दोनों के बीच की जो distance है वो सिर्फ कितनी है, दो किलोमीटर। speed कितनी है, वही relative speed यानी कि दो किलोमीटर पर आवर। तो आप मेरे को बता दो टाइम कितना होगा, टू बाय टू यानी कि वन आवर। एक घंटे के बाद ये दोनों आपस में मिल जाएंगे, कितने टाइम के बाद, आठ बजे के बाद। आठ बजे के बाद एक घंटा कितने बज जाएंगे, नौ बज जाएंगे। तो मैंने इस क्वेश्चन को भी बिल्कुल सेम उसी कॉन्सेप्ट से आपको सोल्व करवाया, लेकिन यहाँ पे क्या फ़र्क था, दोनों पर्सन के चलने का समय क्या है, अलग अलग है। लेकिन चलने का समय चाहे अलग अलग हो चाहे सेम हो, इस एक लाइन के डायग्राम से आप सारे के सारे क्वेश्चन सोल्व कर दोगे और बहुत ईजिली। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी वही क्वेश्चन है, मैं काफ़ी क्वेश्चन कराऊंगा आपको ताकि एक ही तरह के कई क्वेश्चन आप करोगे ना तो आपको कैलकुलेशन करने का तरीका पता लग जाएगा। एक ट्रेन स्टार्ट होती है जयपुर से सुबह दस बजे और रीच दिल्ली पहुंचती है वो तीन बजे। तो कर दो स्टार्ट। ये रहा मान लो जयपुर और ये रही दिल्ली। ये सुबह दस बजे स्टार्ट हुई, दस ए एम, और एक, तीन बजे, ये तीन बजे दिल्ली पहुंच गई। दस से तीन का टाइम कितना होता है, पाँच घंटे, इसको पाँच घंटे लग गए, ठीक है, ये हो गया। फिर कहता है another train starts from Delhi, ये दिल्ली से स्टार्ट हुई और ग्यारह बजे, ये दिल्ली से स्टार्ट हुई कितने, ग्यारह बजे। तो देखो यहाँ पे चलने का टाइम क्या है, अलग अलग है। ये दस बजे स्टार्ट हुई थी, ये ग्यारह बजे स्टार्ट हुई और ये जयपुर पहुँच गई छः पी एम पे, ये शाम को छः बजे जयपुर पहुंच गई। आप मेरे को बताओ ग्यारह से छः के बीच का टाइम जो होता है वो कितने होता है, सात घंटे होता है। तो बस अब आगे आप क्वेश्चन में कुछ मत पढ़ो, आप बस क्या क्या करो, distance लेट कर लो। एलसीएम कितना होता है बताओ, पाँच और सात का, आपको जी पैंतीस होता है। तो मैं ये distance कितनी मान लेता हूँ, पैंतीस किलोमीटर मान लेता हूँ। मैंने distance पैंतीस मान ली, तो मैं इसको जे को पर्सन ही मान लेता हूँ, ठीक है। इसकी speed कितनी होगी बताओ, पैंतीस किलोमीटर ये पाँच घंटे में ट्रेवल करता है, तो मतलब speed कितनी होगी इसकी, सात किलोमीटर पर आवर। ये पैंतीस किलोमीटर सात घंटे में ट्रेवल करता है, तो इसकी speed कितनी होगी, पाँच किलोमीटर पर आवर। मैंने दोनों की दोनों की क्या निकाल ली, आपकी speed निकाल ली। अब आप बताओ पहले किसने चलना स्टार्ट किया, पहले इसने, ये दस बजे चला था और ये कितने बजे चला था, ग्यारह बजे। तो आप ये मानो कि ये ग्यारह बजे तक कहाँ पहुँच जाएगा, ये ग्यारह बजे तक यहाँ पहुँच जाएगा, मतलब एक घंटे बाद। एक घंटे में ये चलता कितना है, सात किलोमीटर। तो मैं अब क्वेश्चन को सोल्व करूँगा क्या, ग्यारह बजे बाद। आप मेरे को बता दो ग्यारह बजे बाद इनके बीच की distance टोटल कितनी थी, पैंतीस थी, लेकिन सात तो ये कवर कर लेगा ना एक घंटे में, यानी कि अब इनको distance ट्रेवल करनी है सिर्फ कितनी, अट्ठाईस किलोमीटर। Relative speed कितनी होएगी दोनों मिलके, ये सात की speed से जाएगा, ये पाँच की speed से जाएगा, यानी कि दोनों प्रत्येक घंटे एक दूसरे के बारह किलोमीटर करीब आ जाएंगे। तो टाइम कितना होता है बताओ, distance डिवाइड बाय speed. आप इसको चार पे काट दो, ये सात बाय तीन यानी कि दो सही एक बटे तीन आवर्स। इसका मतलब क्या होता है, दो घंटे और बीस मिनट होता है, दो घंटे और बीस मिनट। कहने का मतलब ग्यारह बजे के बाद अगर मैं बात करूं तो ये दो घंटे और बीस मिनट के बाद मिलेंगे, यानी कि एक बजकर बीस मिनट दोपहर को ये आपस में मिलेंगे। और ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो बिल्कुल क्वेश्चन क्या है, पीछे वाला है, कोई भी चेंज नहीं है, एज इट इज वही कॉन्सेप्ट वही क्वेश्चन। बस आपको क्या करना होता है, ग्यारह बजे के बाद ये देखना है कि इन दोनों के बीच की distance क्या होगी, distance को Relative speed से भाग कर देना, आपका टाइम आएगा। बस आप उसको टाइम को जोड़ दो ग्यारह बजे में, आंसर आ जाएगा। ये देखो बिल्कुल सेम वैसा ही क्वेश्चन है। इसमें भी कहता है एक ट्रेन स्टार्ट होती है स्टेशन ए से सुबह सात बजे और बी पे पहुंचती है सात पी एम, सात ए एम से सात पी एम यानी कि बारह घंटे हो गए, ठीक है। ये ए मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं। ये सुबह सात ए एम स्टार्ट हुई और सात पी एम यहाँ पे पहुंची, इसका मतलब इसने ले लिए कितने, बारह घंटे, इसके हो गए बारह घंटे। अब दूसरी ट्रेन कहाँ से स्टार्ट होगी, देखो another train starts from B, नौ सुबह नौ बजे स्टार्ट हुई और ए पाँच पी एम पे पहुंच गई, तो यानी कि इसको ऐसे कर दो, ये नौ बजे स्टार्ट हुई सुबह नौ बजे स्टार्ट हुई और ये पाँच बजे पहुंच गई। आप मेरे को बता दो नौ और पाँच का गैप कितना होता है, आठ घंटे होता है, ये आठ घंटे पहुंच गई। बाकी क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे बाद में, पहले क्या करते हैं इस distance को मानते हैं। एलसीएम कितना, आठ और बारह का, बारह और आठ का एलसीएम आप सब जानते हो कितना होता है, चौबीस। मैंने इसको मान लिया कि इन दोनों स्थानों के बीच की दूरी कितनी है, चौबीस। मैं ए और बी को क्या मानता हूँ, हमेशा पर्सन मान लेता हूँ कि ये पर्सन के नाम है, ठीक है, आप यही अज्यूम कर लिया करो। इसकी speed कितनी होगी बताओ, चौबीस किलोमीटर इसने ट्रेवल किया कितने घंटों में, बारह घंटों में, यानी कि speed होगी इसकी दो किलोमीटर प्रति घंटा। इसने चौबीस किलोमीटर ट्रेवल किया आठ घंटे में, इसकी speed कितनी होगी बताओ, तीन किलोमीटर प्रति घंटा। ये speed किसकी होगी, बी की। अब आपको सिर्फ एक ही चीज़ का ख्याल रखना है, क्या है वो चीज़, कि इसने सुबह सात बजे चलना स्टार्ट किया, इसने सुबह नौ बजे। तो पहले आप इसको क्या करो, नौ बजे पहुंचाओ, वो यहाँ तक पहुंच जाएगा, ठीक है। मैं बात करूंगा किसकी, नौ बजे बाद की, क्योंकि दोनों के चलने का समय सेम बनाना है आपको, ठीक है। अब ये तो नौ बजे चला है, ये सात बजे चला है, तो यानी कि ये नौ बजे तक यहाँ कहीं पहुँच जाएगा। इनके बीच की distance बता दो, पहले कितनी थी, चौबीस थी। ये एक घंटे में अगर दो किलोमीटर जाता है तो दो घंटे में कितना जाएगा, चार किलोमीटर, तो ये चार कम होएगी। अब कितनी होएगी इनके बीच की distance, बीस। Relative speed कितनी है बता दो आप मेरे को, इसकी speed कितनी है दो, इसकी speed कितनी है तीन, दो प्लस में तीन यानी कि पाँच किलोमीटर पर आवर। बीस किलोमीटर की distance को पाँच की speed से ये कितने घंटों में कवर कर लेंगे, चार घंटे में कवर कर लेंगे। अब आप मेरे को बता दो कितने बजे ये मिलेंगे। मैं क्या कह रहा हूँ, नौ बजे के बाद की मैं बात कर रहा हूँ। नौ बजे के बाद चार घंटे क्या बच जाएंगे, एक बज जाएगा। और ये सारी शाम की बात है, है ना। ये क्या है आपका, देखो सेवन ए एम और ये आपका कितना है nine A M, nine A M. ये जो रात का टाइम दे रखा है ना, ये रात का गलत है, ये ए एम नहीं है, क्योंकि देखो ये सुबह नौ बजे इन्होंने चलना स्टार्ट किया, ठीक है, और चार घंटे बाद मिलेंगे, तो ये ए एम कहाँ से आ जाएगा, पी एम आएगा ना, दोपहर के बजेंगे। भाई ये सुबह नौ बजे चलना स्टार्ट करेगी और ये नौ बजे तक यहाँ पहुँच जाएगी, तो बताओ नौ बजे के बाद, सुबह के नौ बजे के बाद चार घंटे बाद दोपहर का एक बजेगा, तो एक पी एम इस क्वेश्चन का क्या है, करेक्ट आंसर है। अब देखो ये, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें क्या कहता है, अब ये तीन क्वेश्चन मैं एक जैसे कराऊंगा इस कॉन्सेप्ट के ऊपर based. Distance between A and B is one twenty kilometre. आप डायग्राम बनाओ, दो स्टेशन है, इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, एक सौ बीस किलोमीटर है। If they both move towards each other, यानी कि दो ट्रेन है, इसने लिख नहीं रखा, ठीक है, जब दोनों एक दूसरे की तरफ चलती है तो वे दो घंटे में मिलती है, but if they move in same direction they meet in six hours, find their speed. आपको दोनों की speed निकालनी है। मैं कहता हूँ एक ट्रेन यहाँ से चलनी स्टार्ट हुई, उसकी speed कितनी है एक्स किलोमीटर पर आवर, एक यहाँ से चलनी स्टार्ट हुई, उसकी speed है कितनी वाई किलोमीटर पर आवर। आप मेरे को बताओ distance का फॉर्मूला क्या होता है, speed into time. Distance का फॉर्मूला क्या होता है, speed into time. Distance कितनी है दोनों ही केस में एक सौ बीस किलोमीटर है, ये distance रख दी। Speed एक बार जब ये अपोजिट डायरेक्शन में चलेगी तो speed कितनी होगी बताओ, x plus y. Opposite direction में चलेगी तो टाइम कितना लगेगा, दो घंटे, यानी कि यहाँ से x प्लस वाई की वैल्यू कोई भी बच्चा बता देगा कितनी आ गई, सिक्सटी आ गई।
जब ये सेम डायरेक्शन में चलेगी तो छः घंटे लगेंगे। अच्छा सेम डायरेक्शन में speed क्या होती है, माइनस हो जाती है, छः घंटे लगेंगे, तो यानी कि x माइनस वाई की वैल्यू कितनी आ गई, बीस। अब ये तो मैंने आपको बता रखा है कि x प्लस वाई साठ और x माइनस वाई बीस, x कितना आएगा चालीस और y कितना आएगा आपका बीस। आपको दोनों की speed बतानी थी, एक की speed कितनी मानी आपने x, एक की y, यानी कि एक की चालीस और एक की बीस, या बीस और चालीस कह दो, क्योंकि इसने ये तो कहीं कहा नहीं कि पहली ट्रेन की speed कितनी है दूसरी की कितनी है, तो मैंने मान लिया एक की चालीस और एक की कितनी आएगी बीस, और ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था। ऐसे ऐसे मैं तीन क्वेश्चन आपको करवाऊंगा। देखो इसके अंदर भी बिल्कुल सेम वही कंसेप्ट आप यूज करो। दो प्लेस ए और बी 80 किलोमीटर दूर है, ए और बी की distance है 80 किलोमीटर, ये आपने मान लिया। On a highway a car starts from A and another car starts from B at the same time, if they move in same direction, अगर वो सेम डायरेक्शन में मूव करती है तो वो आठ घंटे में मिलती है, अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव करती है तो वो सिर्फ एक घंटे बीस मिनट में मिलती है। तो दोनों कार की speed बतानी है। तो बताओ ये तो वही क्वेश्चन हो गया सेम आपका। आप क्या मान लो, यहाँ से जो कार स्टार्ट हुई है उसकी speed है एक्स किलोमीटर पर आवर और इसकी speed कितनी है वाई किलोमीटर पर आवर। वही distance का फॉर्मूला लगाओ, speed into time, distance कितनी है एट्टी, speed अपोजिट डायरेक्शन में जब जाएगी तो कितना होगा एक्स प्लस वाई, और अपोजिट डायरेक्शन में टाइम कितना लगा इनको एक घंटा बीस मिनट। एक घंटा बीस मिनट क्या होता है बताओ, one and one by three होता है, यानी कि फोर बाई थ्री, ये कितना आएगा फोर बाई थ्री, यानी कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू मैं कहूँ तो यहाँ पे कितनी आएगी आपकी सिक्सटी। एक इक्वेशन आ गई, एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटी। अब अगर ये क्वेश्चन होता ना पेपर में तो मेरे को आगे सोल्व करने की जरूरत ही नहीं थी। दोनों की अलग अलग speed, लेकिन दोनों का सम तो साठ ही होगा ना। एक ही ऑप्शन ऐसा है जिन दोनों का सम कितना है साठ है, देख लो, बाकी किसी के अंदर भी साठ नहीं है। तो मैं आपको साथ साथ में ये भी बताता हुआ चलूँगा कि पेपर के अंदर आप और किस तरीके से क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट टिक कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे सिखा रहा हूँ तो मैं पूरा सिखाऊंगा कॉन्सेप्ट। distance होता है speed into time, distance eighty, अच्छा सेम डायरेक्शन में चलेंगे तो speed कितनी होगी एक्स माइनस वाई, और टाइम कितना लगता है इनको देख लो, ये कितना लिख रखा है इन्होंने एट आवर्स, एट आवर्स, यानी कि एक्स माइनस वाई कितना आ गया आपका टेन आ गया, ठीक है। तो दोनों को सोल्व करोगे तो मेरे को बताओ एक्स की वैल्यू क्या आएगी, साठ और दस को जोड़ के दो से भाग करोगे पैंतीस, और वाई क्या आएगी साठ और दस को दोनों को माइनस करके दो से भाग करोगे कितनी आएगी पच्चीस। आंसर आपका कितना आ गया पैंतीस किलोमीटर और पच्चीस किलोमीटर, और ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो दो क्वेश्चन बिल्कुल सेम मैंने करवा दिए, जब आपको दो स्टेशन के बीच की distance भी गिवन हो और दोनों ट्रेनें जब सेम डायरेक्शन में चले तो कितना टाइम लेती है, अपोजिट में चले तो कितना टाइम लेती है, ये गिवन होगा, और दोनों की अलग अलग से आपसे क्या पूछी जाएगी speed. तो आपका ये बेसिक फंड है बिल्कुल निकालने का, ठीक है। लेकिन पेपर में इतना लिखने की जरूरत थोड़ी है। पेपर में मुझे पता है अस्सी किलोमीटर distance है, speed अपोजिट डायरेक्शन में एक्स प्लस वाई, ये एक घंटा बीस मिनट का मतलब होता है one and one by three. यहाँ से डायरेक्ट कोई भी बच्चा बता देगा एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी होगी सिक्सटी। आपको फटाफट सोचना होता है, ठीक है।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है। दो स्टेशन के बीच की distance है कितनी, 600। मैं एक ही कॉन्सेप्ट के ऊपर कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको करवा दूँ ताकि आपकी कैलकुलेशन में जो मिस्टेक होने की संभावना है वो ख़त्म हो जाए, आपको पता लग जाए कि क्वेश्चन एक ही तरह के क्वेश्चन को कैसे कैसे फ्रेम किया जा सकता है, जो भी थोड़ा बहुत हल्का फुल्का वेरिएशन आएगा उसको कैसे हमें एग्जाम के अंदर हैंडल करना है। 600 किलोमीटर इन दोनों के बीच की distance है। When they start moving towards each other they meet in 12 hours and if A moved 5 hours after B, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है उससे, ठीक है। ए जो है ना बी से 5 घंटे बाद चलता है, then they meet in 10 hours, find their speed. दोनों की क्या निकालनी है आपको, speed निकालनी है। अब देखो इस क्वेश्चन को हम कैसे अप्रोच करें। ए जो है ना बी से 5 घंटे बाद चलता है, ए 5 घंटे बाद चलता है, ए ये रहा, ये क्या चलता है 5 घंटे बाद चलता है। तो आप मेरे को बता दो बी तो 5 घंटे पहले चल चुका होगा ना, बी 5 घंटे पहले चल चुका होगा, उसके बाद इनको 10 घंटे लगते हैं, उसके बाद की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, उसके बाद इनको 10 घंटे लगते हैं और ए क्या है 5 घंटे चल चुका। Then they meet in 10 hours, find their speed. आपको speed निकालनी है तो हम निकाल देते हैं। ये कहता है 12 घंटे में मिलते हैं, they start towards each other, they meet in 12 hours, मतलब 600 किलोमीटर की दूरी दोनों मिलके 12 घंटे में तय करते हैं, मतलब कि 50 किलोमीटर पर आवर इनकी क्या है बता दो मेरे को आप, Relative speed है क्या नहीं, ये क्या है इनकी Relative speed है। पिछले दोनों क्वेश्चन से जरा सा हटके है ये क्वेश्चन। आपको इसमें क्वेश्चन में सीधा दे रखा है कि 600 किलोमीटर की distance है, अगर ये दोनों एक दूसरे की तरफ चलते हैं ना तो ये 12 घंटे में मिलते हैं। तो मुझे यहाँ से पता लग गया कि दोनों की speed का सम कितना है आपका 50 किलोमीटर पर आ रहा है, ठीक है। और देखो एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें दोनों की speed का सम कितना है 50 है, तो मैं ये आंसर टिक कर देता, लेकिन अब मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ कि अलग अलग speed पूछ ले तो एक की क्या होगी बी की क्या होगी, ठीक है। अब देखो, अब मेरे को ये बताओ, मिलने इसने 5 घंटे पहले चला, उसके बाद भी इनको 10 घंटे लग रहे हैं दोनों को आपस में। अब एक घंटे में आपस में मिलके तो ये 50 किलोमीटर तय कर लेते हैं, तो बताओ 10 घंटे जब इनको लगे हैं 50 की speed से, यानी कि ये इन्होंने मिलके तय करी होगी कितनी, 500 किलोमीटर। भी 500 किलोमीटर की distance तो इन दोनों ने मिलके तय करी है, क्योंकि 10 घंटे लगते हैं जब ये ए 5 घंटे बाद चलता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये distance कितनी रहेगी, 100 किलोमीटर। 100 किलोमीटर ये किसने तय करी होगी, बी ने अकेले ने, क्योंकि बी अकेला चला है कितने घंटे, 5 घंटे। बी अगर 5 घंटे में 100 किलोमीटर चलता है, मैं बी के लिए सोल्व कर रहा हूँ, distance कितनी है 100 किलोमीटर, टाइम कितना दे रखा है क्वेश्चन में कि 5 घंटे, क्योंकि ये 5 घंटे पहले चला है ना, 5 घंटे। तो बताओ बी की speed कितनी होगी, 20 किलोमीटर पर आवर होगी। बी की speed कितनी होगी, 20 किलोमीटर पर आवर। अब आप कहोगे ए की कैसे निकालें, मैं कहता हूँ ए और बी मिलके कितना चलते थे एक घंटे में, 50, और एक दूसरे की तरफ यानी कि दोनों की speed का सम 50 है, उसमें से बी सिर्फ 20 चलता है तो ए कितना चलेगा फिर, 50 में से 20 घटा दो कितना आएगा, 30 किलोमीटर पर आवर। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, लेकिन हमने इसको आसानी से सोल्व कर दिया। तो ए की speed कितनी है आपकी, तीस किलोमीटर पर आवर और बी की कितनी है बीस किलोमीटर पर आवर। तो इस क्वेश्चन में सबसे बड़ी बात ये थी, यहाँ से आप इन्फॉर्मेशन निकालोगे कि 600 किलोमीटर दोनों मिलके 12 घंटे में ट्रैवल करते हैं, मतलब दोनों की speed का सम कितना है 50। अगर यही जो ऑप्शन है एग्जाम में आगे, आपको कुछ भी सोल्व करने की जरूरत नहीं है, एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें दोनों की speed का सम कितना है 50, आप डायरेक्ट ये ऑप्शन टिक कर देना, ठीक है। लेकिन पूरा क्वेश्चन कैसे सोल्व करना है मैंने आपको ये सोल्व करके बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें कहता है A and B are 15 kilometre apart and when travelling towards each other they meet after half an hour, whereas they meet two and a half hours later if they travel in same direction. The faster of the two travels at the speed of, दोनों में से जो तेज है उसकी speed बतानी है। तो ये तो वही क्वेश्चन आ गया जो हमने इस क्वेश्चन से पहले दो क्वेश्चन किए हैं। इन दोनों के बीच की distance कितनी है 15 किलोमीटर। इसकी speed में मान लेता हूँ एक्स किलोमीटर पर आवर और इसकी speed में मान लेता हूँ वाई किलोमीटर पर आवर। ये क्या कह रखा है, अगर दोनों एक दूसरे की तरफ चलते हैं तो ये बस आधे घंटे में मिलते हैं। आप मेरे को बताओ distance का फॉर्मूला क्या होता है, speed इंटू टाइम होता है। 15 speed एक दूसरे की तरफ चलेंगे तो speed जोड़ोगे, टाइम कितना है आधा घंटा, यानी कि x प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 30। एक इक्वेशन बन गई। और distance is equal to फिर speed इंटू टाइम, और एक डायरेक्शन में चलेंगे तो speed कितनी होगी एक्स माइनस वाई, टाइम कितना लगता है two and half hour, two and half का मतलब सारे जानते हैं कितने होते हैं फाइव बाई टू, तो यानी कि एक्स माइनस वाई कितना आ जाएगा यहाँ से छः आ जाएगा। ये आ गई दूसरी इक्वेशन। तो बता दो मेरे को एक्स की वैल्यू क्या होगी यहाँ से तीस और छः छत्तीस, छत्तीस को दो से भाग करोगे अठारह, और वाई की वैल्यू तीस में से छः गए कितने चौबीस, चौबीस को दो से भाग करोगे बारह। तो दोनों की speed मैंने निकाल दी। आपसे पूछिए जो पर्सन फास्ट था तो फास्ट वाले की speed कितनी आएगी अठारह। आपको ये वाई निकालने की जरूरत थोड़ी है भाई, ये x प्लस वाई थर्टी और x माइनस वाई सिक्स, तो मतलब x ही बड़ा है तो आप सिर्फ x की वैल्यू निकाल दो। और x की वैल्यू कैसे निकालते हैं, इन दोनों को जोड़ के दो से क्या कर देते हैं भाग, तो तीस प्लस छः छत्तीस, छत्तीस को दो से भाग करोगे अठारह, ये इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अब ये देखो बिल्कुल सेम वही क्वेश्चन है, ये तो शायद वही क्वेश्चन आ गया, दो घंटे ढाई घंटे बाद मिलते हैं, आधे घंटे बाद, ये तो रिपीट हो गया क्वेश्चन, ठीक है सेम है। इसमें देखो क्या कहता है, अब ये वही आ गया, टाइम पूछेगा कि किस टाइम पे आपस में मिलते हैं। A person starts walking from A towards B, यानी कि ए और बी दो स्टेशन है। एक पर्सन ने यहाँ से चलना स्टार्ट किया सुबह छः बजे और वो पहुँच जाता है कितने दस बजे, यानी कि वही छः ए एम और ये दस ए एम। ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो इन तीन क्वेश्चन से करने से पहले हमने किए हैं, यानी कि इसको कितना टाइम लगा, चार घंटे लगे। फिर कहता है another person starts from B, वो बी से स्टार्ट करता है और ए की तरफ चलता है आठ बजे सुबह और पहुंच जाता है साढ़े ग्यारह, यानी कि इसने आठ बजे अपनी जर्नी स्टार्ट करी और यहाँ पे ये साढ़े ग्यारह पहुँच गया, तो मतलब कितने घंटे लगे बताओ, थ्री पॉइंट फाइव आवर्स लगे। इसको कितने घंटे लगे, थ्री पॉइंट फाइव आवर्स लगे। पहले मैंने क्या कर रखा है, इस क्वेश्चन में कुछ भी मत पढ़ो आप, सिर्फ क्या निकाला करो, ये distance. distance कितनी लेते हो इन दोनों का एलसीएम चार, और ये कितना होता है बताओ आपका सात बटे दो होता है ना, इनका एलसीएम कितना आएगा आपका अट्ठाईस आएगा क्या, इनका एलसीएम आएगा अट्ठाईस। तो मैंने मान ली कि ये distance इनके बीच की अट्ठाईस किलोमीटर है, लेकिन इन दोनों का जो ट्रैवलिंग टाइम है ना, जो स्टार्टिंग टाइम है वो सेम नहीं है। ये सुबह छः बजे चला था और ये कितने बजे, आठ बजे। तो मैं किसकी बात करूँगा बताओ, आठ बजे बाद की बात करूँगा, मैं करूँगा आठ बजे बाद की बात, क्योंकि तभी मेरा क्वेश्चन सोल्व होएगा। आप ये बता दो आठ बजे के बाद इन दोनों के बीच की distance स्टार्टिंग में कितनी मानी आपने अट्ठाईस, लेकिन अट्ठाईस थोड़े रहेगी, आठ बजे तक ये बंदा यहाँ पहुँच चुका होगा, ठीक है। आठ बजे कितनी दूर जा चुका होगा, इसकी speed निकाल लें। देखो ये अट्ठाईस किलोमीटर चार घंटे में कवर करता है, मतलब speed कितनी होगी इसकी सेवन किलोमीटर पर आवर। ये अट्ठाईस किलोमीटर साढ़े तीन घंटे में करता है, तो इसकी speed कितनी होगी आठ किलोमीटर पर आवर। अब ये बता दो दो घंटे जब इसके पास है तो दो घंटे में ये फोर्टीन किलोमीटर जा चुका होगा। अब इनके बीच की distance कितनी बच गई, सिर्फ फोर्टीन बच गई, ठीक है। टाइम speed कितनी है बताओ, इसकी सात और इसकी आठ, यानी कि सात प्लस में आठ पंद्रह होगी। ये कितनी होगी आपकी पंद्रह किलोमीटर पर आवर। टाइम कितना लगेगा, distance अपॉन में speed, ये तो घंटे हैं, इसको मिनट में चेंज कर लो, पंद्रह चौके साठ और फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, यानी कि छप्पन मिनट लगेंगे। मैं कहता हूँ आठ बजे के बाद इनको अगर छप्पन मिनट लगते हैं मीट करने में तो कितना टाइम हो जाएगा, आठ बज के छप्पन मिनट सुबह के, ठीक है। और यही क्वेश्चन है, पिछले चार पांच क्वेश्चन मैंने ऐसे ही तो आपको करवाए हैं, बीच के अंदर तीन क्वेश्चन मैंने क्या कर दिए थे, अलग डाल दिए थे ये वाले। बाकी इन तीन क्वेश्चन से पहले मैंने चार क्वेश्चन लगातार आपको यही करवाए हैं कि बीच की distance आपको ना गिवन हो तब भी आप ये निकाल सकते हो कि ए और बी आपस में किस टाइम पे मिलेंगे, चाहे वो सेम टाइम पे चले हो तब भी हम क्वेश्चन को सोल्व करना सीख गए, और अगर डिफरेंट टाइम पे चले हो तब भी हम क्वेश्चन को आसानी से सोल्व करना सीख गए, ठीक है। तो क्वेश्चन बिल्कुल आसान होते हैं, आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अब आपके माइंड में कभी भी ये कंफ्यूजन रहेगी नहीं कि दोनों सेम टाइम पे चल रहे हैं या अलग अलग टाइम पे चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने दोनों मेथड के अंदर दोनों क्वेश्चंस को हमने सोल्व करना सीख लिया, चाहे सेम टाइम पे चले तब भी और डिफरेंट टाइम पे चले तब भी। अब देखो ये क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसके अंदर बस थोड़ा सा चेंज किया है मैंने। Distance between A and B is sixty kilometre. दो पर्सन है ए और बी, सॉरी दो स्टेशन है ये, इनके बीच की distance कितनी है, साठ किलोमीटर है। They when they move in opposite direction they meet in six hour, मतलब छः घंटे में चलते हैं। मैं इसकी speed को ए मान लेता हूँ, इसकी speed को बी मान लेता हूँ, आप चाहे एक्स और वाई मान लो चाहे ए और बी मान लो, उससे कभी कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो distance का फॉर्मूला क्या होता है, speed इंटू टाइम, यानी कि distance है सिक्सटी, दोनों एक दिशा में चलेंगे, मतलब ए प्लस बी, टाइम कितना लगता है इनको बता दो छः घंटे। तो मैं कह सकता हूँ दोनों की speed का जो सम है ना वो कितना होगा, दस होगा। ये क्या आ गई आपकी फर्स्ट इक्वेशन आ गई, ठीक है। और आपसे देखो क्या पूछी जाती है, दोनों की speed पूछी जाती है, दोनों की speed का सम टेन है, एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें दोनों की speed को आप जोड़ोगे और दस आएगा। तो मैं आपको तीन क्वेश्चन में लगातार ये बात बता चुका हूँ, ठीक है। लेकिन मेरा काम है आपको सिखाना कि सिर्फ एक ही speed पूछ ली जाती तब कैसे आप करते, तब तो आपको सोल्व करना पड़ेगा ना, तो मैं वो सोल्व करना आपको सिखा रहा हूँ। फिर कहता है if A moves Two third of its actual speed. अगर ए अपनी speed का सिर्फ दो बटा तीन हिस्से से चलता है और बी अपनी speed के डबल कर देता है तो वे पाँच घंटे में मिलते हैं। तो इन दोनों की speed आपको बतानी है। आप मेरे को बताओ, distance का फॉर्मूला तो वही होता है speed into time, distance भी फिक्स है सिक्सटी, speed अब की बार ए की speed कितनी होगी, ए की speed ए नहीं है कितनी हो जाएगी, टू थर्ड हो जाएगी, मतलब टू बाई थ्री हो जाएगी। बी की speed बी नहीं है कितनी हो जाएगी, डबल होएगी यानी कि टू बी। अब की बार speed ये होएगी तो टाइम कितना लेंगे ये पाँच घंटे। तो क्वेश्चन हो गया खत्म। Two by three A plus में टू बी इक्वल टू कितना हो गया बारह, इसको तीन से क्या कर दो मल्टीप्लाई कर दो, टू ए और प्लस में कितना आएगा सिक्स बी इक्वल टू क्या आ गया आपका छत्तीस। आप दो कॉमन लेके चाहे काट भी दो इसको, दो कॉमन लेके काटोगे तो ए प्लस में थ्री बी इक्वल टू क्या आ गया अठारह। आपकी ये दो इक्वेशन आ गई। आप मेरे को बताओ यहाँ पे भी ए है यहाँ पे भी ए है, मैं सेकंड इक्वेशन में से फर्स्ट को माइनस कर दूँ क्या, थ्री बी में से बी गया टू बी और अठारह में से दस गए आठ, तो बी की speed तो कितनी आ गई फोर। अगर बी की फोर आ गई तो यहाँ से ए की कितनी आएगी सिक्स आएगी, तो बी की फोर ए की कितनी आ गई सिक्स। देखो मैंने दोनों क्वेश्चंस दोनों की speed को कितनी आसानी से निकाल दिया। तो क्वेश्चन चाहे कैसा भी हो आप अपने बेसिक फंडे पे चल, चलते रहो, distance equal to speed into time, और आपका क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। ये देखो ये अच्छा क्वेश्चन है। ये थोड़े थोड़े क्वेश्चन का देखो मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि कोई भी टॉपिक मैं जब लेता हूँ क्वेश्चंस को मैं अरेंज करता हूँ ना, तो उसका डिफिकल्टी लेवल क्या है, क्वेश्चन बाय क्वेश्चन थोड़ा बहुत बढ़ता जाएगा। कभी-कभी मैं ऐसा करता हूँ कि एक ही तरह के क्वेश्चंस को तीन चार क्वेश्चन मैंने आपको सोल्व करा दिए, ठीक है, जो ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं। लेकिन जो बेसिक क्वेश्चन होते हैं उनको चाहे मैं एक क्वेश्चन आपको करा दूँ चाहे पाँच क्वेश्चन सोल्व करा दूँ, उससे कोई फ़र्क आपके पड़ने वाला है नहीं। एक क्वेश्चन से भी आपको समझ आ जाएगा चीज़ें और पाँच क्वेश्चन से भी समझ आएगा। तो डिफिकल्टी लेवल थोड़ा थोड़ा मैं बढ़ा के चलूँगा तभी आपको क्वेश्चन सोल्व करने में क्या मजा आएगा। इसमें देखो क्या कहता है, दो पॉइंट ए और बी जो है ना वो 300 किलोमीटर एक दूसरे से दूर है। तो आप डायग्राम बनाओ, यहाँ ए लिखो यहाँ बी, और इनके बीच की distance कितनी है, ये 300 किलोमीटर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। A person P starts from A at the speed of 30 kilometre per hour and at 1 P M another person Q starts from B at, at 1 P M. ये क्या कहता है, हिंदी में पढ़ो, एक व्यक्ति पी है 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से ए से एक बजे चलना स्टार्ट करता है, ये एक बजे चलना स्टार्ट करता है ए से। यहाँ पे कौन पर्सन है, पी। मैं पर्सन को हमेशा सर्कल के अंदर बंद करता हूँ, ठीक है। इसने एक बजे चलना स्टार्ट किया और किस किस speed से, 30 किलोमीटर प्रति घंटा की speed से, लिख दिया मैंने ये। दूसरा व्यक्ति क्यू एक बजे चलना स्टार्ट करता है बी से, और ये है क्यू, ये भी एक बजे चलना स्टार्ट करता है, किस speed से करता है ये हमें नहीं पता। अब आपको कहता है क्यू अपनी गति को प्रत्येक घंटे दुगना करता है। क्यू की जो स्टार्टिंग की speed है ना, मान लो स्टार्टिंग में इसने 10 की speed से चलना स्टार्ट किया, हर घंटे ये अपनी गति को दुगना करता है, मतलब पहले घंटे 10 की speed से चलेगा, दूसरे घंटे 20 की speed से, तीसरे घंटे 40 की speed से, चौथे घंटे 80 की speed से, ऐसे चलेगा, ठीक है। और वो ए पर सैंतीस बटे आठ घंटे में पहुंच जाता है, तो दोनों कितने समय बाद मिलेंगे। अब यहाँ तक पहले मैं क्वेश्चन सोल्व करता हूँ, ठीक है। पहले मैं ये करता हूँ कि Q जो है ना सैंतीस बटे आठ घंटे में पहुँच जाता है, तो मैं पहले आपको निकाल के दिखाता हूँ कि Q की speed क्या है, क्योंकि आप बताओ मेरे को, अगर आप Q की speed निकालने में कामयाब हो गए फिर तो क्वेश्चन ही खत्म हो गया, क्योंकि आपसे यही तो पूछा है कि दोनों कितने बजे मिलेंगे। तो अगर अपने को Q की speed मिल जाएगी तो अपना क्वेश्चन क्या हो जाएगा, खत्म। अब Q की speed निकालना इंपॉर्टेंट है। सैंतीस बटे आठ का मतलब क्या होता है, आठ चौके बत्तीस, चार सही पाँच बटे आठ घंटे होता है, ठीक है, चार सही पाँच बटे आठ घंटे होता है, कोई डाउट नहीं है यहाँ तक। Q की जो इनिशियल speed है ना, मैं मान लेता हूँ वो कितनी है, x kilometre प्रति घंटा है। भाई Q की इनिशियल speed कितनी है, x kilometre प्रति घंटा है। आप मेरे को बताओ चार सही पाँच बटे आठ घंटे में ये यहाँ पे पहुँचता है, ठीक है। दूसरी, दूसरे घंटे में इसकी speed कितनी होगी बताओ, टू एक्स किलोमीटर प्रति घंटा होएगी। फिर तीसरे घंटे में डबल होएगी, फोर एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। फिर कितनी होएगी, एट एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। फिर कितनी होएगी, सिक्सटीन, सिक्सटीन एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, यही तो होएगी। यानी कि पहले घंटे में ये एक्स किलोमीटर जाएगा, दूसरे में टू एक्स, फिर फोर एक्स, फिर एट एक्स, पाँचवें घंटे में ये सिक्सटीन एक्स जाएगा। टोटल कितनी कवर कर देगा ये, 300 किलोमीटर। यानी कि 300 किलोमीटर को मैं क्या लिख सकता हूँ बताओ मेरे को, क्यू के लिए मैं सोल्व कर रहा हूँ क्वेश्चन। पहले घंटे में एक्स किलोमीटर गया, यानी कि एक्स किलोमीटर दूरी होगी, दूसरे घंटे में टू एक्स गया, तीसरे में फोर एक्स गया, चौथे में ये आठ एक्स गया। लेकिन गलती यहाँ मत कर देना, पांचवा घंटा अगर ये पूरा चलता तो सिक्सटीन एक्स चलता, लेकिन पांचवा घंटा कौन ये पूरा थोड़े चला है, ये सिर्फ कितना चला है, फाइव बाई एट पार्ट चला है। तो इसको भी क्या कर दो आप, फाइव बाई एट से मल्टीप्लाई कर दो, बस यही इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ थी। तो देखो ये आठ दो बार कट गया तो ये दस एक्स हो गए, तीन और चार सात, अठारह, सात और आठ कितने हो गए पंद्रह, पंद्रह और दस कितने हो गए पच्चीस, यानी कि ये पच्चीस एक्स हो गया। तो तीन सौ इक्वल टू पच्चीस एक्स, तो एक्स कितना आ गया आपका बारह। अगर आपसे पूछ लेता कि क्यू की इनिशियल speed, क्यू की इनिशियल speed तो कितनी आ गई बारह किलोमीटर प्रति घंटा। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है ये भी बारह किलोमीटर प्रति घंटा है। स्टार्टिंग में क्यू ने बारह की speed से चलना स्टार्ट किया था, ठीक है। एक क्वेश्चन का तो आंसर मैंने आपको दे दिया। अब हमारा क्वेश्चन स्टार्ट होता है सेकंड। देखो अब मैं यहाँ कर देता हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट अब मैं यहाँ कर रहा हूँ। मैंने क्या कर दी, क्यू की जो इनिशियल speed है वो कितनी है, बारह किलोमीटर प्रति घंटा। क्यू की इनिशियल speed है कितनी, बारह किलोमीटर प्रति घंटा। अब हर एक घंटे ये अपनी speed को क्या करता है, डबल करता है। आप मेरे को बताओ फर्स्ट आवर के अंदर आपसे पूछा ये कितने घंटों बाद मिल लेंगे। पहले घंटे में ये P तो जो है ना फिक्स है, इसकी speed तो है तीस, तो ये तीस चलेगा और ये कितनी चलेगा बारह, यानी कि बयालीस किलोमीटर की दूरी तय कर लेंगे। इन दोनों के बीच का फासला कितना है, तीन सौ किलोमीटर। इनको कवर करना है। ये पहले घंटे में कितना कवर हो जाएगा आप मेरे को बताओ, बयालीस किलोमीटर। लेकिन सेकंड आवर में बयालीस नहीं होगा, कुछ ज़्यादा होगा। तीस तो ये चलेगा, ये बारह नहीं चलेगा, कितना चलेगा चौबीस, तो कितना हो जाएगा ये चौवन किलोमीटर।
दूसरे घंटे में चौवन किलोमीटर का फासला और तय हो गया। अब बात आएगी थर्ड आवर की। थर्ड आवर में देखो तीस तो ये चलेगा, ये speed को डबल कर देगा, यानी कि अठहत्तर किलोमीटर का फासला तय हो जाएगा। चौथे घंटे में बताओ फोर्थ आवर में कितना होएगा, फोर्थ आवर में ये तो तीस ही चलेगा, लेकिन ये अपनी speed क्या कर जाता है, डबल करता जाता है। ये कितनी होगी बताओ, 126 किलोमीटर होगी। ऐसे करते करते इनको कितना फासला तय करना है, 300। आप इन तीन चारों को जोड़ोगे ना, छः और आठ चौदह, चौदह और छः बीस, यानी कि दो, ये चौदह और सात इक्कीस, इक्कीस और पाँच छब्बीस और चार तीस, ये कितने हो गए तीन सौ। तो बस यानी कि चार घंटे में ये दोनों आपस में मिल जाएंगे। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बिल्कुल बेसिक मेथड से मैंने आपको करवा दिया कि दोनों क्वेश्चन आपसे पूछ ली जाए कि क्यों की इनिशियल speed पूछता तो देखो मैंने आपको यहाँ निकाल के दिखा दी बहुत बेसिक मेथड से, और दोनों आपस में मिलेंगे कितने बजे, ये आप ये मत कर देना कि दोनों के बीच की दूरी कितनी है तीन सौ और ए की speed कितनी है तीस और बी की speed कितनी है शुरू में बारह। आप इस तरह से आंसर निकाल दोगे गलत, क्यों? क्योंकि बी हरदम बारह की speed से थोड़े चलेगा, बी तो अपनी speed हर घंटे क्या करता रहता है, डबल करता रहता है। मतलब पहले घंटे इसकी speed कितनी होगी बारह, फिर चौबीस, फिर अड़तालीस, फिर छियानवे। आप ऐसे देखोगे तो सिर्फ ये तीन सौ किलोमीटर चलेंगे कितने घंटों में, चार घंटे में। और यही इस क्वेश्चन, क्वेश्चन का क्या आंसर है, आसानी से हमने सोल्व कर लिया। अब ये देखो, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये जो लास्ट के दो तीन क्वेश्चन है इसमें कुछ ना कुछ यानी कि नई बातें आपको सीखने को मिलेगी और क्वेश्चन को सोल्व करने की अच्छी अप्रोच क्या हो सकती है, मैंने इसलिए ये क्वेश्चन सारे के सारे इंक्लूड किए हैं। अब देखो इसमें क्या कहता है, a boy from Delhi and a girl from Meerut started walking towards each other. यहाँ पे हम बना लेते हैं ये दिल्ली और ये मेरठ। एक लड़के ने दिल्ली से चलना स्टार्ट किया और लड़की ने यहाँ से चलेगा बॉय और यहाँ से चलेगी गर्ल, दोनों को आपस में मिलना है कहीं ना कहीं बीच में गर्ल, ये हो गया। फिर क्या कहता है, the boy they both started with the speed of five kilometre per hour, मतलब दोनों ने स्टार्टिंग करी पाँच की speed से, पाँच की speed से मिलना स्टार्ट किया, दोनों ने पाँच की speed से चलना स्टार्ट किया। After every hour the boy increase his speed by one kilometre per hour and the girl decrease her speed by एक किलोमीटर पर आवर। देखो लड़के को मान लो मिलने की जल्दी है, उसने क्या किया, हर एक एक घंटे के बाद, हर एक घंटे के बाद ये अपनी speed एक किलोमीटर पर आवर बढ़ा देता है, लेकिन लड़की थक जाती है, लड़की हर एक घंटे के बाद अपनी speed को एक किलोमीटर कम कर देती है। तो बताओ उन दोनों के बीच की distance कितनी है, एक सौ दस किलोमीटर। तो वो कितने घंटों के बाद वो आपस में मिलेंगे? कोई भी बच्चा पता है क्या कह देगा, ये कहेगा सर ये Relative speed होती है कितनी, दोनों की speed का सम, क्योंकि एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं, ठीक है। तो आप कहोगे कि ये एक घंटा एक, अ, किलोमीटर बढ़ाएगा और ये एक किलोमीटर घटाएगी, तो दोनों का सम तो दस ही रहेगा। तो बच्चे क्या करेंगे, एक सौ दस को दस से भाग करेंगे और ग्यारह घंटे आंसर लगा देंगे, लेकिन वो क्या है, गलत है। अभी मैं प्रूव कर देता हूँ कि वो कंसेप्ट आपका सोचना वो गलत क्यों है। आप बताओ मेरे को, सुबह मान लो इसने छः बजे चलना स्टार्ट किया, ठीक है, दोनों ने छः बजे चलना स्टार्ट किया, पहले घंटे में मैं अगर पहले घंटे की बात करूँ, ये मैं बॉय लिख देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गर्ल। बॉय कितना किलोमीटर चलेगा? पाँच, और गर्ल भी कितना चलेगी? पाँच, ठीक है, क्योंकि speed इनकी पाँच पाँच है। दूसरे घंटे की जब बात करूं तो ये तो अपनी speed एक बढ़ा देगा, लेकिन ये एक क्या कर देगी? कम कर देगी। तीसरे घंटे में ये एक बढ़ाएगा, ये कम कर देगी। आपकी बात बिल्कुल सही है कि दोनों का सम तो कितना रहने वाला है? दस, लेकिन अभी आप देखते जाओ ये कितना कर देगा speed आठ, और ये दो, ये नौ और ये एक, ये दस और ये जीरो, क्योंकि एक एक किलोमीटर की एक एक किलोमीटर प्रति घंटा की speed को ये कम कर रहे हैं। अब आप मेरे को बताओ, क्या इस जीरो में से आप एक घटा सकते हो क्या? मतलब लड़की क्या अपनी speed को नेगेटिव कर देगी? मतलब कि वो इधर दौड़ रही थी, अब क्या वो पीछे भागना स्टार्ट कर देगी? भाई उसका फ़ायदा क्या है? लड़की अब कहेगी कि मैं थक चुकी हूँ, अब मैं नहीं चलने वाली बिल्कुल भी। वो लड़की क्या कर देती है, अब रेस्ट की पोजीशन में आ गई। लेकिन लड़के ने तो वादा किया था कि मैं तो हर घंटे के बाद अपनी speed बढ़ाऊंगा, तो ये अगले ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह, ये पंद्रह, ऐसे चलता रहेगा। तो बस अब क्वेश्चन हो गया ख़त्म। अब आप मेरे को बता दो कितने घंटे के बाद ये दोनों मिलके एक सौ दस किलोमीटर का फासला तय कर लेंगे। आप कहोगे जी ये दस है, ये दस, ये भी दस, ये भी दस, ये भी दस और ये भी दस, मतलब कि छः घंटे में ये पहला, दूसरा, तीसरा, छः घंटों में तो इनकी speed का सम कितना रहेगा? दस, यानी कि साठ किलोमीटर तो इन्होंने कवर कर लिए, ठीक है। बाकी कितने रह गए? पचास किलोमीटर। अब पचास देखना कितने में बनेंगे। ये लड़की तो चल ही नहीं रही है, लड़की तो बैठी है आराम से, लड़का चलेगा। ग्यारह और बारह कितने होते हैं? तेईस, तेईस और तेरह कितने होते हैं? छत्तीस, छत्तीस और चौदह कितने होते हैं? पचास। ये पचास किलोमीटर ये लड़का और चल लेगा और लड़की तक पहुंच जाएगा। कितने घंटों में बताओ? चार घंटों में, यानी कि छः घंटे तो दोनों मिलके चले, चार घंटे लड़का अकेला चला, तो दोनों मिल कितने मिलेंगे बताओ? दस घंटे में। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था और मैंने आपको इस डायग्राम के माध्यम से बहुत ही ईजिली इस क्वेश्चन को समझा दिया, ठीक है, कि लड़की की speed जब तक जीरो नहीं हो जाती तब तक तो वह दोनों speed उनकी दोनों की जुड़ेगी। speed जब लड़की की जीरो होएगी तो आपको नेगेटिव नहीं करना, उस लड़की को बैठा देना कि तुम बैठ जाओ आराम से। लड़का कहेगा कि मैं ही अब चल के तुम्हारे पास आता हूँ। तो लड़का पहले घंटे में ग्यारह की speed से, फिर बारह की speed से, फिर तेरह की speed से, फिर चौदह की speed से चलेगा और चार घंटे में बची हुई पचास किलोमीटर की दूरी को तय कर लेगा। यानी कि टोटल दस घंटे में ये दोनों आपस में मिलेंगे दिल्ली और मेरठ के कहीं बीच में, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन था। तो आज के लेक्चर में हमने relative speed के काफ़ी अच्छे क्वेश्चन समझे, बिल्कुल कुछ बेसिक क्वेश्चन थे और चार पांच क्वेश्चन मैंने आपको अच्छे लेवल के क्वेश्चन समझाए जिसमें कुछ एक्स्ट्रा दिमाग आपको यूज करना पड़ेगा ताकि एग्जाम में फिर दोबारा अगर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप कम से कम सोच पाओ कि इन क्वेश्चंस को सोल्व करने का तरीका क्या हो सकता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट लेक्चर एक और हम करेंगे relative speed के ऊपर और उसमें भी मैं बहुत अच्छे क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। Thanks for watching this video, see you in the next lecture, till then bye bye, take care.